इस वीडियो में हम डिस्स करेंगे हमारे best 200 GS के questions और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं मेरा नाम है Dr. Wipan Goyal और आज हम डिस्स करेंगे हमारा part 1 तो देखते हैं कि आज की lecture के अंदर कौन से question रहेंगे तो आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दू, आप मुझे different social media के साथ यहाँ पर जूड़ सकते हैं, just a second मुझे थोड़ा सा pen change कर लेने दीजिए, यह थोड़ा सा light आ रहा है, एक second है, एक second रुकना है, यह highlight रो गया, तो यही pen हमें choose करना पड़ेगा, यह वाला, ओके, तो आप मुझे different social media के साथ जूड़ सकते हैं, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and Gmail ID के उपर in different social media के साथ जूड़ सकते हैं, और इस lecture की जो PDF है आपको telegram group से मिल जाएगी, तो telegram group डाउनलोड कीजिए, जो है आप, telegram group डाउनलोड कीजिए, प्ले स्टोर से, और उसके बाद Dr.WipanGoyal के नाम से telegram group है, यहाँ पर join कर लिजे, यहाँ पर lecture, information, सब share करी जाती है, और प्लस मेरे दो courses आते हैं, दो paid courses हैं हमारे study IQ के उपर, तो first है हमारा 10,000 MCQs का course, जो हमारा best selling course में आता है, और दूसरा हमारा GS course है, यह भी best selling में आता है, आप करेंगे कैसे इसको, study IQ की जो है आप आप डाउलोड कीजिए, प्ले स्टोर से, और अधर्वाइस उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, जैसी आप best selling course में जाएगे, तो आपको पहले उपर नंबर पे ही आपको GS course नजर आ जाएगा, अगर नहीं आया, तो आप best selling course में भी 10,000 का course दिख जाएगा, जो MC की इसका course है, चैप्टर वाइस चीज़े दोनों में discuss की हैं, और topic वाइस चीज़े discuss करी गई है, और ये 20 जून तक इसकी जो है EMI अबिलेबल है, तो आप purchase कर सकते हैं, और अगर आप GS course purchase करते हैं, तो आप जो है VIP 500 coupon code use कीजे और to work towards a common object, मतलग क्या कह रहा है कि सर्व निशिष्ट उधेश्य के लिए जो है घांधी जी को जो है घांधी जी के सर्व निशिष्ट उधेश्य के लिए कारे करने के लिए उनकी सहायता के लिए लाव प्रद पूंची वाद का समर्थन किस भ्यारतिया जो है व्यवसाई ने किया जाने के किस भारतिया ने बताया गांधी जी को healthy capitalism के बारे में कि हाँ capitalism होना चाहिए market में competition होना चाहिए अगर आप एक common object की तरफ चल रहे हैं तो ये दिया था गंशाम दास बिरला जी ने जीडी बिरला जी ने अंसर इसमें क्या बनेगा ये option बनेगा जीडी बिरला जी के घर पे जो है रहते थे डैली के अंदर और प्लस एक चीज में आपको बताना चाहूंगा एक फिकी याद करीजिए आप याद करो फिकी ठीक है फिकी वर्ड याद किजिए that is called Federation of Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry दोबार रपीट कर रहा हूं Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry ये एक association है जो business organization को run करती है एक association है जो business organization की है और ये 1927 में established करी गए थी 1927 में और ये महात्मा गांधी जी द्वारा है महात्मा गांधी जी की advice थी लेकिन इस association को start किसने किया था जी डी बिरला ने और प्रशोत्तम दास ठाकूर ने प्रशोत्तम दास ठाकूर ने start किया था ये भी आपको याद रखना है फि बिरला नेक्स कोशन मैंने transplanted seedlings do not grow because देखे कुछ भी अगर हम जब हम क्या करते हैं कि transplanted seedling like for example आप nursery से कोई आप plant लेके आते हो चीक है जब कहीं से भी आप plant लेके आतो और दूसरी जगह के उपर उगाते हो तो वो grow नहीं कर पाते they do not grow because क्यों नहीं grow कर पाते क्योंकि उनक जो roots hairs होंगे नीचे roots होंगी वो तूट जाएंगी और खराब भी हो सकती है तो इसलिए इसका answer क्या बनेगा c option बनेगा c option is the right answer most of the root hairs are lost during the transplantation answer इसमें क्या बनेगा c option बनेगा very important next question who certifies the money bill धन विदेग बिल को कौन पर मानित करता है दिखिए first of all money bill होता गया है एक bill अगर bill के उपर speaker के sign हो जाएं तो उसको आप क्या कह देते है money bill कह देते है धन विदेग बिल कह देते है और money bill का article number कितना है 110 है president की permission से इसको लेकिया आना पड़ता है और हमेशे ये bill आता tax गटा रहे हैं बढ़ा रहे हैं वो लिखा होगा इसमे salaries के बारे में लिखा होगा कि हाँ कौन कौन सी salaries इसको पे कर रहे हैं loans के बारे में लिखा होगा कि हाँ loans चुका रहे है interest loan payment दे रहे हैं और जो हमारा custody of constitution की उपर खरचा आ रहा है उसके उपर हम पैसा करते हैं Appropriation Bill बनता है आपका बजट के बाद जो है पेश होने के बाद तो उसका सारी की सारी जो चीज़े होती है वो आपकी Money Bill के अंदर लिखी होती है मतलब भारत देश की आजादी के बाद जो है कौन से एर में जो है Language Bases के उपर हमने जो है पूरी States को Organize किया Actually एक Amendment आई थी 7th Amendment Act, 7th Amendment Act 1956 जिसके according जो है 14 States और 6 Unit Territories को जो है आपने बनाया था तो answer इसमें क्या बनेगा आपका C option बनेगा 1956 बड मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो 7th Amendment Act हुआ था इस Act को आप और क्या कहते हैं आप इसको कहते है State Reorganization Act, State Reorganization Act, very important आई गोशन, State Reorganization Act 1956 ठीक है अब क्या था कि जब देश आजाद हुआ था तो एक S के धार कमिशन बैठा था पहले S के धार कमिशन 1948 में उसके बाद इसकी recommendation दिये थी कि हाँ administration के according जो है जैसे बटा हुआ देश है बांट दो ये हमने मना कर दिया JVP कमेटी ने जोहलान नैरू, बल्लबाई पटेल, पत्ताभी, सिता रमया ने मना कर दिया फिर 1953 में एक परसन से आंधरा Πरदेश से परसन थे जिनका नाम था पोटी श्रीमलू ठीक है? तो श्रीमलू जो है उनका नाम था और उन्हों ने जो है फास्ट किया उस टाइम पे स्टेट थी मदरास, लो मदरास से मदरास टेट थी लेकिन आंधरा जो थे वो तेलगु स्पीकिंग थे और श्री मलू जो थे वो तेलगु स्पीकिंग थे उन्हों ने कहा कि हमें एक स्टेट अलग बनाओ मदरास से अलग जाने के आंदरा की डिमांड करी थी तो इनका जो है 53-56 डेस के बाद जो है और फजल अली कमिशन के अंदर तीन लोग थे फजल अली थे के एम पानिकर थे और एचेन कुंजरू थे ये भी आपको याद रखना है फजल अली कमिशन था अंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्शन बनेगा 1956 मतलब जो है आपके पत्ती के संशोधन ऐसे कौन से किये गए हैं कि रेगिस्थान में भी वो अपना पानी लोस ना कर पाएं जाने कि पानी लोस से बच जाएं तो किस तरीके की मौडिफिकेशन देखने को मिलती है पहला है hard and the waxy leaves बिल्कुल सही है जी वहाँ पर बन जाते है wax cover लिकर लेते हैं और पानी लोस देखने को आपको कम मिलता है tiny leaves और no leaves बिल्कुल जादे हो आपके जो है thorns वगरन देखने को मिलते हैं जा leaves खतम कर लेते हैं वो thorn instead of leaves ये भी बिल्कुल सही है जाने के आपका पहला दूसरा तीसरा statement क्या बनेगा राइट अंसर बनेगा जाने के कठोर और मोमी पत्या बन जाती हैं और छोटे पत्या जा कोई पत्या भी नहीं होती जा पत्यों की बजाए जो है कांटे नजर आने लग जाते हैं तो D option क्या बनेगा correct answer बनेगा D option is the right answer next question with a view to have animal protection world over several countries have been brought under the cover of the sites with effect from the 26th of August 2019 what does E stands for this acronym sites word का मतलब क्या होता है this is called sites sites का मतलब होता है the convention on convention convention on international trade in endangered species द्वार बोल रहा हूं convention on international trade of endangered species clear endangered species किसकी fauna and flora की fauna and flora मतलब plants और animals की fauna and flora तो इसका मतलब E से यहां पर word क्या है जी आपका endangered है तो answer इसमें क्या बनेगा looked pry A option क्या बनेगा correct answer बनेगा A option is the right answer और यह resolution जो adopt किया था हमने 1963 में adopt किया था और open था 1973 के अंदर signature करने के लिए और पूरा का पूरा जो लागू किया गया था वो 1 जुलाई 1975 को यह लागू किया था पूरा का पूरा sites का convention हमने 1 जुलाई 1975 को लागू किया था इसमें E word का मतलब क्या है endangered है answer is A option is the right answer next question the working committee of national congress sanction the resolution named quit India act जाने के भारो छोडो नाम का प्रस्ताव की मंजूरी जो है यहाँ पे कब दी गई थी भारो छोडो अंदोलन हुआ था 8 अगस्त 1942 को clear 8 अगस्त 1942 को और 8 अगस्त हम quit India day भी कह देते हैं और जो यह committee बैठी थी वो बैठी थी वर्धा के अंदर तो अंसर इसमें क्या बनेगा A option बनेगा और प्लस यहाँ पे गांदी जीने do और die का नारा दिया था करो या मरो का नारा दिया था और यह violent moment थी जो है हिंसा जनक moment थी और एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा जो quit India moment है यह एक जो है leaderless moment है leaderless जाने कि इनके कोई leader नहीं बताते ठीक है एक चीज और आपको बना दूँँ कि अगर वहाँ पे leaderless option में नहीं आया तो आप उसको महात्मा गांदी के नाम से टिक कर सकते हैं यह ध्या रखिए ठीक है तो अंसर इसमें क्या जादा hormones निकलते हैं that is hypothalamus answer is B option और इसको आप क्या क्या कहते हैं thermostat भी इसको कह देते हैं क्या कहते हैं thermostat clear thermostat भी इसको कहते हैं किसको hypothalamus को thermostat और hypothalamus से जितने भी hormones हैं यहां से निकलते हैं pituitary gland से और plus hypothalamus जो है hunger center, book center का और thrust center भी देखने को आपको मिलता है, बुक और प्यास का, medulla की अगर मैं बात करूँ जितनी भी involuntary activities होती है, चाहे आप खांस रहे हो, छींक रहे हो, ठीक है, और respiration ले रहे हो, दिल की दड़कन आपकी चल रही है, वो medulla से control हो रहा है, Cerebellum, जो जिसे आप little brain के नाम से आप जानते हैं, चोटा दिमाग और alcohol जो होती है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर effect करती है, आपके body के part के उपर, और plus हमारे जो हम सीधा खड़ा रहे हैं, टेड़ा खड़ा रहे हैं, तो वो हमें posture maintain करने में Cerebellum help करता है, थैलमस जो होता है, यह heat और cold का center देखने को आपको मिलता है, तो body temperature कहाँ से control हो रहा है, hypothalamus से B option क्या बनेगा, राइट answer बनेगा B option, next question, which of the falling grants, grant और grant direct credit assistance to the rural household, जाने के गाउं के जितने भी गाउं के लोग होते हैं, उनके अंदर, उनके banks account के अंदर जो होती है, परत्यक्ष रिन सहायता जो है, वो कौन परधान करता है, परत्यक्ष रिन सहायता, मतलब उसके account में सीधा का सीधा पैसे जा रहे हैं, वो कौन प्रोवाइड कर सकता है इन में से, RRB बिल्कुल जी, RRB 1975 में इसको जो है, स्टार्ट किया गया था, नरसिमम कमेंटे की रिकमेंडेशन से, और ये तो बिल्कुल आएगा जी, आएगा, ठीक है, RRB का concept बिल्कुल हमारे देश में देखने को आपको मिलता है, ठीक है, और इसमें जो है, शेर होता है तीन लोगों का, सेंटर का, स्टेट का, और स्पॉंसर्ड बैंक का, और स्पॉंसर्ड बैंक आपका नैशनलाइज बैंक होता है, सेंटर का जो होता है, 50% शेर होता है, स्टेट का आपका 15% है, और Nationalized Bank का 35% देखने को आपको मिलता है share RRB के अंदर तो मतलब ये तो सीधे banks के जो है लोग देते हैं पैसे बिल्कुल सही है दूसरा option है National Bank for Agriculture and Ruler Development जाने के नाबाड नाबाड जो है गाउं के जो लोगों के पैसे नहीं देता उनके account में पैसे नहीं देता ये अपने institutions को देता है जैसे for example RRB Land Development Banks इनको देगा और ये जो लोग हैं ये पहला और तीसरा option जो है ये लोग क्या करेंगे लोगों के account के अंदर डालेंगे लेकिन नाबाड सीधे पैसे नहीं देता तो इसलिए इसका answer क्या बनेगा आपका C option बनेगा C option क्या बनेगा correct answer बनेगा important question है गलत नहीं करना answer is C next question the chemical that is used to ripen mangoes जाने के जो mango है आपको पकाने में इसमें इस्तेमाल का रसाइन कौन सा आता है कौन सा chemical देखने को आपको मिलता है ठीक है एक चीज़ आपको बता दूँ कि chemical जो होता है वो होता है आपका calcium carbide answer is B option answer is B option और plus अगर आपसे पूछा जाए gas कौन सी है तो ethylene gas है वहाँ पे जो है acetylene भी आ जाता है तो दो एक लेना जो paper में option होगा देख लेना सही हो जाएगा आपका ठीक है answer is B option clear और यह है calcium carbonate CACO3 इसको कहते हैं CACO3 and calcium sulfide is CACO3 clear मैं जस्ट बता रहा हूँ बस बाकी यहाँ पे सिर्फ इतना याद रखो कि राइपर मेंगो के लिए calcium carbide is the very important जो chemical है next question asiatic society of Bengal was established in Calcutta by जाने कि asiatic society जो है वो किसके द्वारा स्थापना करी गई थी तो वो स्थापना करी गई थी किसके द्वारा यहाँ पे वारन हास्टिंग का नाम है वारन हास्टिंग जो है इनके टाइम पे regulating act आया था और यह पहले जो है governor general of Bengal बने थे यह द्यान रखना है आपको और उसके बाद राजा राम मोहन राए यह ब्रह्मो समासे के साथ समन्नित है राजा वर्ड जो है इनको दिया था अकबर दृत्या ने अकबर दृत्या ने दिया था मुगल एंपरर थे राजा राम मोहन राए को modern man of India भी कहते हैं modern man of India किस ने बोला था जो हाला नहरू जी ने किस बुक में बोला था discovery of India में जाने कि भारत की खोज में बोला था और राजा राम मोहन राए जो है इन्होंने English language को promote करने के लिए बात करी थी जो है बैंटिक का भी था लॉर्ड बैंटिक का ठीक है यह भी विल्यम बैंटिक का लेकिन किस की recommendation से आया था मैकॉले की recommendation से आया था इसलिए मैकॉले को हम father of English education in India कहते हैं और सती प्रथा जब खतम करी गए थी 1829 में इसमें भी बैंटिक का बहुत बड़ा हाथ है यह चीज़ द्यान रखना तो मैकॉले के बारे मैं बताई दिया है तो इस question का answer क्या बनेगा विल्यम जॉन्स next question with reference to the food chain in the ecosystem which of the following kinds of organism are known as decomposer organism or organism decomposer word का मतलब पता क्या होता है कि जो dead material की उपर जिंदा रहता है और उसको decompose करते करते क्या करता रहता है कि हमारे लिए एक ऐसी चीज़ बना दे जो हमारी soil के लिए जो है beneficial होता है organic materials को break करके बहुत सारी चीज़े जो है तियार कर देते है ताकि हमारी soil के fertility बढ़ती रहती है तो इसमें कौन से चीज़ है जो soil के उपर ऐसे काम करते है फर्टिलिटी बढ़ाने के लिए तो इसमें दो चीज़े हैं fungus और bacteria जाने के फंगी और जिवानु इसमें ऐसे है वाइरस इस नहीं आएगा तो इसमें answer is second and third option वाइरस जो है वाइरस इस दा connective link between the living and non-living और इसको आइवेन वसकी ने बताया था और Indian Institute of Virology जो है वो कहाँ पर है पूने माराष्टा के अंदर है और fungus की study को हम क्या कहते हैं mycology mycology कहते हैं algae की study भी पूछा जाता है phycology algae की study is called phycology answer इसमें क्या बनेगा b option बनेगा two and three next question the main protein found in the milk is the main protein found in the milk is milk के अंदर जो protein है वो कौन सा देखने को आपको मिलता है so milk के अंदर protein देखने को मिलता है आपको casein answer is D option actually क्या होता कि बच्चों के अंदर जो है आपका एक enzyme होता है renin renin enzyme बड़ अक्टिव होता है जैसे आप देखेंगे कि वो बच्चे दूद पीते हैं दूद पीते ही वो जब उल्टी कर दें जाब वमिट कर दें ठीक है तो वो एक दही की फॉर्म में करते हैं actually क्यों क्यों क्योंकि वो renin enzyme में काफी active होता है और दूद में protein को जो है वो दही में convert कर देते हैं globin की अगर मैं बात करता हूँ तो यह globin जो होता है यह hemoglobin का पार्ट है किसमें blood का पार्ट आता है arbicis का पार्ट देखने को आपको मिलता है globulin की अगर मैं बात करता हूँ तो globulin जो है यह हमारे immune system को develop करने के लिए बड़ा role play करता है infection से fight करता है blood clotting में भी आपको help करता है और यह liver में बनता है very important liver में बनता है albumin albumin is again important albumin जो है again एक protein है जो liver में बनता है liver में ठीक है यह चीज़ जहां रखे और blood plasma में होता है यह भी आपको पता होना चाहिए blood plasma में देखने को आपको मिलता है blood plasma में answer इसमें क्या बनेगा D option casein is the right answer next question bio fortification is a bio fortification जो है यह क्या होता है यह एक method है कि जिससे हम किसी भी crop की nutrition value जो है भढ़ा सकें this is called bio fortification that is a method of breeding crops to increase their nutritional value जनके उनके portion मुल्या को भढ़ाने के लिए फसलों की प्रजनन की वीदी को आप क्या कहते है bio fortification आप कहते है answer इसमें क्या बनेगा A option is the correct one very important next question black soil is also known by the witch name black soil को और क्या कहते है black soil जो होती है वो cotton की खेती के लिए आपको चाही होती है कपास की खेती के लिए कपास वहां पर उकती है जहां पर नमी हो जो है moisture content देखने को आपको मिलता है और black soil जो होती है volcanic जो है rock होती है जनके volcano वगरा से देखने को आपको मिलती है और इनके देखेंगे आप cracks वगरा पढ़ जाते हैं क्योंकि water retention करके यहां पर crack देखने को आपको मिल जाएंगे और इस soil को आप रैगूर soil के नाम से भी जानते हैं और इसमें nitrogen और humus का content देखने को आपको नहीं मिलता और यह इसमें lime, lime, aluminium, calcium, potash यह ऐसे सारी चीज़े रिच देखने को आपको मिलती है और यहां पर लिखा हुआ है alluvial soil जिसे आप जलोड मिटी भी कहते हैं जलोड मिटी ठीक है अगर आपसे पूछा जाए सबसे fertile soil कौन सी है सबसे fertile soil कौन सी है वो आपकी alluvial soil है और alluv इंडिया का map देखेंगे इंडिया का map देखेंगे ठीक है तो पूरा का पूरा पूरा पंजाब, UP, हरयाना यहां पर ही सब कुछ क्यों है क्योंकि यहां पर पूरी की पूरी साल नदिया भैती है और प्रपर तरीके से agriculture देखने को मिलता है alluvial soil देखने को आपको वहां पर मिलती है clear और यहां पर लिखा हुआ है बंगड और खादर जो होती है वो new alluvium soil को कहते हैं और बंगड जो होती है old alluvial soil को आप कहते हैं इस question का answer क्या बनेगा डी option रेगूर soil next question the most important fishing grounds of the world are found in the region where दीखे fishing grounds वहां पर होते हैं जहां पर आपके दो water current जो है meet करते हैं वो दो water current कौन से है hot and cold hot and cold water current जो जहां पर मिलेंगे तो वहां पर आपको क्या दिखने को मिलेगा fishing grounds देखने को मिलेंगे तो answer इसमें क्या बनेगा c option बनेगा गर्म और ठंडे मास अग अगर धराएं जो है जब मिलती है और जब भी ठंडा और गरम पानी मिलता है तो आपकी fog पैदा होती है यह भी आपको याद रखना है और प्लस यहां पर एक चीज़ यार नखिये कि fishing ground for example अगर मैं बात करूं कि जो आपके found land great bank of found land है ठीक है जहां पर आपका North Atlantic drift और cold labrador current बगरा मिलते हैं तो वहां पर भी जो है यह fishing grounds देखने को मिलते हैं और प्लस fog का condition देखने को आपको मिलती है आंसर इसमें क्या बनेगा C option is the correct one where warm and cold ocean current meet next question in eukerotic cells synthesis of RNA takes place in जाने के RNA जो है का translation कहां पर होता है बनता कहां पर है RNA जो बनता है RNA देखे एक process होता है DNA से बनता है RNA RNA से बनता है protein यह भी आपको याद रखना है और इसमें process जो होता है DNA से RNA बनने का उसको आप क्या कहते हैं transcription कहते हैं transcription और RNA से protein बनने के process को आप क्या कहते हैं translation कहते हैं clear यह याद रखना है आपको transcription और translation यहाँ पर RNA बनना RNA बनना मतलब DNA से RNA बनना तो मतलब जहाँ पर DNA प्रेजेंट होगा उसी सी जगह पर RNA बनेगा तो इन में DNA होता है mitochondria में DNA देखने को आपको मिलता है और nucleus के अंदर DNA देखने को मिलता है लेकिन synthesis जो होती है RNA की वो देखने को मिलती है nucleus में answer is D option क्या बनेगा right answer बनेगा और nucleus में nucleus को आप क्या कहते हैं control room of the cell भी इसको कहा जाता है DNA भी देखने को आपको मिलता है यहाँ पर answer is D option ribosome जो है इनको आप protein factory of the cell भी आप कहते है protein factory of the cell centrioles वहाँ वो होता है कि जो animal cell में cell division के आपको काम आता है जाने के जो विखंडन के काम आता है कोशी का विखंडन के जो mitochondria DNA होता है power house of the cell भी इसको कहते है और plus जो कोई एक cell जो सांस लेता है respiratory site of the cell वो कौन सी है mitochondria देखने को आपको मिलती है answer इसमें क्या बनेगा D option nucleus is the correct one next question what is the name of the book written by पानिनी पानिनी द्वारा जो है इन में से कौन सी बुक लिखी गई है वो लिखी गई है अश्ठ ध्याय अंसर इसमें क्या बनेगा D option और अश्ठ ध्याय जो है यह आपकी एक Sanskrit grammar है पहली Sanskrit grammar and one more question is कि अश्ठ ध्याय की उपर एक commenter लिखी गई है वो लिखी है पतंजली ने पतंजली ने एक commenter लिखे है उसका नाम क्या है महाभाश्या महाभाश्या जो आपकी यह वाली है महाभाश्या तो यह चीज ध्याय रखिए तो अंसर इसमें क्या बनेगा D option लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है मिताश्या ठीक है मिताश्या जो है inheritance by birth जाने के जो आपकी generation to generation जो चीज़े आती है वो यहाँ पे लिखी गई है और विजनेश्वर ने इसको लिखी है माध्यमिक कारिका जाने के आपका जो है महायान philosophy के उपर based जाईए और यह concept दिया था नागरजुना ने नागरजुना ने concept दिया था अंसर इस D option अश्ट धिया ए नेक्स्ट कोशन विच ओव दा फॉलिंग कॉंसिचूट दा capital अकाउंट जाने के इन में से पूंजी खाता जो है वो कौन सा है देखे जो capital अकाउंट होता है capital अकाउंट हमेशा आपका जिसमें long term funds आते हैं वो हो ठीक है जैसे IMF World Bank से है यह आपका long term के लिए आता है foreign direct investment जो आपका long term investment होती है और हमारे देश में asset creation करके जाते हैं और जो हमारे देश के लिए benefit होती है portfolio investment FPI और FIA जिसे आप कहते हैं foreign institutional investor foreign portfolio investment जो आपके shares और bonds में purchase करते हैं यह भी आपके capital account का हिस्सा होते हैं लेकिन यह short term क को आप और क्या कह देते हैं hot money के नाम से भी आप जानते है hot money के नाम से भी यह ध्यान रखना है आप लोगों को ठीक है तो इसमें जो इसमें जो answer बनेगा वो आपका one two and four बनेगा लेकिन private remittances जो है वो किसका part आता है current account का आता है लेकिन इसमें capital account पूछा था हाँ one two four is the right answer इसमें B option क्या बनेगा right answer बनेगा one two four is the correct one next question thermal electricity is generated by which one of these जने के thermal electricity जो है सबसे यदा कैसे पैदा करी जाती है हमारे देश में सबसे यदा electricity जो है energy जो अगर मैं बात करूँ तो सबसे यदा जो है energy thermal energy देखने को आपको मिलती है और इसमें thermal electricity पैदा करी जाती है coal natural gas और petroleum से answer इसमें क्या बनेगा C option बनेगा very important और एक चीज़ और आपको मैं बताना जाओंगा कि सबसे ज़्यादा अगर पूछे जाए कि किस से पैदा होती है तो वो coal से पैदा करी जाती है लेकिन तीनों ही इसमें आएंगे clear और coal जो है आपका इसमें चार वराइटीज ABLP के नाम से आपको याद करना है anthracite, bituminous, lignite और peat, anthracite में अच्छे गुन होते हैं, peat में सबसे विगार गुन होते हैं, clear answer is C option next question, among the following states which one has the most suitable climatic condition for the cultivation of large variety of orchards with minimum cost of production and can develop and export oriented industry in this field orchid, orchid, orchid ज्यादा करने के लिए इन में से कौन सा ऐसा state है और जहां पर आप export भी कर सकते हैं और यह state है जिस सबसे ज़्याद जो orchid और orchid पैदा करता है, that is अरुनाचल परदेश, answer is B option is the right answer और नाचल परदेश में आपको याद रखना है कि यहाँ पर एक नामडाफ नैशनल पार्क है, नामडाफ नैशनल पार्क है, मौलिंग नैशनल पार्क है ठीक है, आंदर परदेश में आप एक और याद करो कि यहाँ पर wildlife century याद कर लो, it's called पक्वी और पके और पक्वी, wildlife century, यह आपको याद रखना है, answer इसमें क्या बनेगा, B option बनेगा next question, who among the following established the department of archaeological survey, archaeological survey का जो department है, वो किसने start किया था और अगर मैं बात करूँ, archaeological survey का, तो यह start किया था, Lord Curzon ने, answer इसमें क्या बनेगा, A option बनेगा लेकिन अगर आपसे पूछा, कि archaeological survey of India, archaeological survey of India, जो है, यह किसने start किया था, यह 1861 में start किया गया था, by Alexander Cunningham जो इसके पहले director general भी बने थे, Alexander Cunningham दोरा, जो Cunningham, और जो अब हमारी कौन से ministry के अंदर आता है, survey ministry के अंदर आता है, and ministry of culture के अंदर आता है, ठीक है, ministry of culture के अंदर आता है, पुरा तत्व का department, ठीक है, यह ध्यार रखिए, और यह जो है, बिवाग जो है, पुरा तत्व, की बात करी गई थी, Lord Champsward, यह Montesco Champsward reform के साथ संबंदित है, जब डियार की की बात करी थी, दुए शासन की बात करी गई थी, कहां पे दुए शासन की बात करी गई थी, आपके प्रांतों के अंदर, और Lord Harding की अगर मैं बात करता हूं, तो यह वो है, जब 1911 के अंदर capital अन की उपर Bump किस ने फेका था, यह मुझे comment section में लिखके बताएंगे, इसमें answer क्या बनेगा, A option, Lord Karzan, next question, which one of the falling is not a, not a site for in-situ method of conservation of nature, in-situ का मतलब बता क्या होता है, in-situ का मतलब यह होता है, कि अगर आप natural method में, natural, जैसे suppose करोगी, जहां पे आप जन में हो, अगर आप उसी ठीक हो, ठीक है, natural environment में रहता है, खोले घूमते हैं, खाते पीते हैं, सब चीज़ से जलती है, तो वो होता है, in-situ, अगर आप उसके environment से आप निकाल के ले आए, तो उसको आप क्या कहते हैं, ex-situ कह देते हैं, और in natural environment जो होता है, वो कान सा है, जैसे biosphere reserve हो गया, natural है, botanical garden this is called ex-situ, यह garden में रख रहे हो आप बहार, wildlife century जो है, natural है, national park जो है, natural है, तो मतलब A, C, D जो है, वो in-situ है, और botanical garden जो है, वो ex-situ है, तो इसका अंसर क्या बनेगा, आपका B option बनेगा, botanical garden is the right answer, बानसपतिक उध्यान is the correct one, B option is the right answer, next question, what was the purpose with which Sir William Wederban, W.S. Cain had set up the Indian parliamentary committee in 1893, 1893 के अंदर जो है, इनके द्वारा, दो अंगरे जो द्वारा, Indian parliamentary committee के अंदर, जो है, constitute क्या गया था, और purpose क्या था, इसका purpose यह था, क्योंकि पहले इससे क्या था, 1885 का जब बनी थी, आपकी Indian national congress, तो उसमें जो है, जो W.C. Benergy was the chairperson, लेकिन किसकी recommendation, किसकी सहायता से बन थी, A.O. Hume, ठीक है, जो A.O. Hume है, A.O. Hume की मदद से बनी थी, लेकिन A.O. Hume जो है, General Secretary बने थे, यहाँ पे, I.N.C. के, लेकिन इसके इनके इलावा भी, दो परसन ऐसे थे, जो इन्होंने associate किया था, वो कौन थे, Sir William Baderban, NWS, जो है, sorry, William Baderban और एक परसन थे, Justice John Jadden, Justice John Jad यह थे, तीन लोग थे, जो अंग्रेजों ने साथ दिया था, ठीक है, और इसलिए William Baderban और WSKN ने क्या किया था, कि हाँ, आप ऐसे करो, कि जो Indians है, उनको कुछ rights तो दो, political reforms तो करो, ताकि जो है, आपके वो देश में अच्छा सा काम कर पाएं, और अपना देश चला पाए ठीक है, मतलब अपना काम कर पाएं, क्योंकि उस तरहें पर moderate से नरम दलवाले लोग थे, तो इसन का जो main audition था, वो क्या था, ताकि to agitate for the Indian political reforms in the house of the common, house of common के अंदर जो है, यह लड़ पड़े थे, मतलब उनके भारतिया राजनेती सुधारों के लिए जो है, उन्होंने vote on account और interim budget का क्या मतलब होता है, जाने कि अंतरिम budget और vote on account, vote on account का मतलब यह होता है, कि जैसे suppose करो कि आपके, जैसे कि आपके कोई, जैसे government है, government आपकी, जो है caretaker government है, जाने कि यह government जाने वाली है, तो क्या होता है कि fab में budget पेश करते हैं, लेकिन जो pass होता है, वो may में होता ह अब फैब से मई का खर्चा जाई होगा वो केर टेकर अगर गवर्मनेंट खर्चा ले रही है तो डैड़ी स्कॉल वोट अन अकाउंट और इसमें पैसा खर्चा कितना होता है वन सिक्स जितना आपका बजट होता है एक बड़ा छे पैसे दे देते हैं लेकिन जो इंटेरियम बजट होती है अगर गवर्मनेंट को लगे कि हाँ वो ही गवर्मनेंट आयेगी तो वो रैगुलर बजट पेश कर देती है दिसे आप इंटेरिम बजट कहा देते हैं जिसमें सारी चीज़े बजट जयसे लिखी होती है तो वो आपकी interim budget देती है और interim budget का मतलब यहाँ पे यह हो गया कि इसमें आपका खर्चा भी लिखा होगा expenditure भी लिखा होगा और इसमें लिखा होगा कि कहां से पैसा आया है receive हुआ है यह दोनों चीज़े लिखी होंगे तो vote on account जो है care taker government द्वारा और interim budget regular government द्वारा और vote on account में expenditure लिखा होता है interim budget में पूरा खर्चा और कहां से पैसा आएगा वो लिखा होता है vote on account में एक बटा छे पैसे मिलते हैं पूरे जितना भी budget हो आपका तो देखे जी क्या है provision of the vote on account is issued by the used by the regular government नहीं यह मैंने आपको बता दिया vote on account जो है care taker government द्वारा होता है तो पहला statement यह आपका गलत हो गया दूसरा है vote on account only deals with the expenditure in the government in his budget while an interim budget includes both expenditure and receipts यह आपका point बिल्कुल सही है दूसरा point आपका बिल्कुल सही है कि vote on account जो होता है यह केबल सरकार के खर्चे का सौधा budget है लेकिन अंतरिम budget में जो होता है खर्चे और रसी दोनों शामिल होते हैं तो इसलिए answer क्या बनेगा जी आपका B option बनेगा B option केबल 2 is the correct answer B option next question which other falling is an organic acid carbonic amal जो है इन में से कौन सा है organic acid पूछ रहा है जी carbonic amal कौन सा है और organic वो होता है जो चीजे natural चीजे से produce करते हैं natural चीजों में use होता है और इसमें use होता है आपका that is acetic acid क्या answer is C option acetic acid acetic acid का जो formula होता है CH3 COHO होता है जिसे आप इthinoic acid के नाम से भी जानते हैं सिर्का जिसे आप कहते हैं और यहां पे hydrochloric acid है HCL HCL जो निकलता है हमारे stomach से निकलता है stomach की कौन सी stomach जनके आपके amasya से stomach से कहां से निकलता है oxintic cell से जो digestion में आपके काम आता है और nitric acid के अगर मैं बात करूँ तो HNO3 होता है जो HNO3 है यही आपके जब पहली बारिश आती है तो देखने को मिलता है sulfuric acid S2SO4 king of acid इसको कहते है answer is क्या बनेगा C option बनेगा acetic acid next question which one of the following statement appropriately described the fiscal stimulus जो अभी नजर में आया था आपको news में नजर आया था राज कोशिया उतेजना जो word है इसका मतलब क्या होता है fiscal stimulus का मतलब यह होता है कि जब government का काम ठप जाए जब गर्मेंट नग्रोथ कर पा रहे है जैसे अभी COVID-19 का process चल रहा है तो ना तो लोग जो है वो घर पे बैठ हैं काम नहीं कर पा रहे हैं प्रॉपर तरीगे से और government भी नहीं चल पा रहे है लोगों को employment दी जा सके इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जा सके तो यह क्या होता है अंसर इसमें क्या बनेगा यह देश में आर्थिक गतिवदियों को बढ़ावा देने के लिए सरकार की एक गहन सरकरात्मक कारवाई होती है अंसर इस बी ऑप्शन is the right answer next question महात्मा गांधी said that some of its deepest conviction were reflected in a book title unto this last यह unto this last book जो है गांधी जी के उपर बड़ा परभाव डाला था और यह book किसकी है जॉन रसकिन की यह भी आपको पता होना चाहिए यह जॉन रसकिन की book है clear और यह book का जो है बहुत ज़्यादा परभाव डाला था and book transformed his life जने के उनके life को change कर दिया था उनके life को change कर दिया था what was the message from the book that transformed महात्मा गांधी देखे जॉन रसकिन की इस book से जब उन्होंने पड़ा तो इन्होंने देखा कि अगर मैं अपना अच्छा कर रहा हूँ न तो मुझे सब के लिए अच्छा करना पड़ेगा मतलब अगर मैं अच्छा कर रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है कि obviously बात है कि एक व्यक्ति का अगर अच्छा कर रहे हो तो उसी में ही सब की भलाई शामिल है जिसमें आपका गांधी जी का जो concept आया था सरवोदया सरवोदया जाने के सब का उदया rising of all का जो concept आया था सरवोदया concept आया था वो गांधी जी ने इस book के ऊपर ही दिया था तो इसका मतलब क्या होगा कि अगर आप अच्छा कर रहे हो किसी का obviously बात है सब व्यक्ति अगर एक व्यक्ति का है अगर आप अच्छा कर रहे हो for example देखिए मैं नहीं कहता कि मैं बहुत अच्छा टीचर हूँ मैं नहीं कहता कि मैं किसी की life नहीं चेंज कर सकता या करता हूँ कुछ भी ऐसे है अगर suppose करूगी इस लेक्चर को पढ़के मैं कहता हूँ कि भाई अगर मैं इसमें 100 कोशन डिस्कस करने जा रहा हूँ तो 100 कोशन में इसे अगर आपके पेपर में 3 कोशन भी आ गए ठीक है तो आपके लिए major change हो जाएगा मतलब 3 का 6 सीधा number होगे हो सकता कि सीधे के सीधे आपको 5 दिख जाए हो सकता है 10 भी दिख जाए अगर आपको इनमें से कोशन नजर आगे मेरी explanation में आपको नजर आगे कि पेपर में ऐसी कोशन पड़े हैं तो आपकी तो life change होगी ना तो इसका मतलब गया है कि अगर मैं एक बंदा भी मेरा इस lecture को बहुत ढंक से सुन रहा है अगर मैंने उसकी life change कर दिना तो मेरे लिए बहुत है मैंने उसका उध्या कर दिया सरवध्या कर दिया और बच्चे तो बहुत सारे देख रहे हैं तो उसमें सबका उध्या होने वाला concept आता है यह महात्मा गांदी जी का concept था तो that means the good of the individual is contained in the good of all that means be option क्या बनेगा Right answer बनेगा एक व्यक्ति कि अगर भलाई कर रहे हो तो सभी के हित में वह नहीं ही हित है लेकिन यहां देखिए कि यहां पे आपने एक व्यक्ति की help कर रहे हो इसमें यह नहीं है कि पूर को help कर दिया है depressed class को help कर दिया किसी भी व्यक्ति के अगर आप help कर रहे हो तो उसमें आपको benefit नजर आएगा ही आएगा यह ध्यान रखना answer इसमें क्या बनेगा आपका answer इसमें क्या बनेगा B option is the correct one B option is the right answer बनेगा इसमें से ठीक है B option next question देखिए consider the following actions with the government can take यह देखिए जी कब कह रहा है जब current account deficit चल रहा था अब current account deficit का मतलब बता क्या होता है current account deficit का मतलब वो होता है कि जब आपके घाटा पड़ रहा हो government का ठीक है so government का घाटा का पड़ेगा government का घाटा पड़ेगा जैसे for example आपका import export की बाद चल रही हो ठीक है तो import export की बाद चल रही हो और import export में जो है government का कोई घाटा बढ़ जाए import export में अगर government का घाटा बढ़ गया current account deficit हो जाएगा जैसे for example हमारे देश में import जाता हो गया, import बढ़ गया export से, ठीक है, import अगर export से भढ़ जाए, तो उसमें case में ये नजर आपको देखने को आपको मिलता है, import is greater than the export, ठीक है, अब इस case में क्या नजर आता है आपको, इस case में नजर आता है कि जब import बढ़ गया, तो आपका export कम हो है कि हमें इसको reduce करना है, तो reduce कैसे करेंगे, भाई अब reduce इसलिए करेंगे कि आप ऐसे करो, कि आप जो है, जो I mean to say, export बढ़ा दो, अब export कैसे बढ़ाया जाएगा, export बढ़ाने के लिए, जा तो आप export बढ़ा दो, जा फिर आपके पास पैसे आ जाएए, जा फिर कुछ इस लेकिन अब इसमें हमें phenomenon समझना पड़ेगा, कि वो कैसे आएगा, ठीक है, तो first of all जो है, यहाँ पे लिखा हुआ है, devaluing the domestic currency, devaluing the domestic currency का मतलब पता क्या है, कि अगर आप currency, जो domestic currency है आपकी, जो country की domestic currency है, अगर आप इसकी value कम कर दो, अगर आप इसकी value कम कर दो, for example, एक जो है, 70 रुपे का कर दो, ठीक है, मतलब क्या हो गया, value घर की, अब पहले 1,60 रुपे का था, अब 70 का, foreign वाले के लिए क्या हो गया, ज़्यादा रुपे मिलेंगे, तो वो जल्दी सी जल्दी यहाँ पे खरीदने आएगा, तो इससे क्या होगा, कि आप export कर रहोगे, तो obviously बात है, आपकी देश में, जो है, value जो है, आपकी export भढ़ जाएगा, दूसरा जो है, reduction in the export, subsidy, अब आप जो है, अगर आप suppose करोगी, देश का, जो है, अच्छा करना जा रहे हो, और export कर रहे हो, जब आप export कर रहे हो, तो आप export देने में subsidy देते हो, कि हाँ भाई, अगर तु आप reduce कर देगे, जो subsidy कम कर दोगे, तो obviously बात है, महंगा बिकेगा, तो अब इससे क्या होगा, आपके पास पैसा ज़्यादा आएगा, तो again यह भी process आएगा, next है, adopting suitable policies which attract FDI and more funds from FIA, लेकिन द्यान रखिए, जब भी FDI की बात आ रहे हैं, FDI और FIA की, पहली बात तो यह current account deficit क पार्ट नहीं है, FDI जो पार्ट होता है, मैंने अभी आपको बताया था, यह capital account का हिस्सा होता है, FDI और FIA, current account में पहले दो concept यह आएंगे, तो answer इसमें क्या बनेगा, आपका A and B, जाने के A option बनेगा, first and two is the correct one, ध्यान रखना, FDI और FIA जो है, capital account का हिस्सा होते हैं, next question, what is जादू गोड़ा, known for, जादू गोड़ा जो है, वो किस चीज़ के लिए जाना जाता है, जादू गोड़ा जाना जाता है, uranium deposits के लिए, answer इसमें क्या बनेगा, D option बनेगा, uranium deposits के लिए, D option is the correct one, uranium deposit, और uranium की और जो है, वो है, pitch blend, यह भी आपको याद रखना है, और uranium को हम जी आपका D option, uranium deposits, अच्छा एक चीज़ देखिए, यहाँ पे एक word लिखा हुआ है, one rhino, one horn rhino, एक सिंग वाला गेंडा, यह कहाँ पे देखने को मिलता है, आपको काजी रंगा नैशनल पार्क में, यह भी आपको याद कर लिए, काजी रंगा नैशनल पार्क कहाँ पे है, असमें, नेक्स्ट देखते हैं अगला कोशन, इंडिया is regarded as a country with the demographic dividend, demographic dividend word का मतलब क्या होता है, कि जहाँ पे भाई, आपकी production करने वाली age जो है, वो जादा हो, जाने के चीज़ों को, I mean to say, जो चीज़ों, production करने वाली जो चीज़ है, वो जादा हो, that means किसी के ऊपर dependent वाली age ना हो, तो इसका मतलब वो कौँसी age होती है, 15 से 64 वाली age होती है, जो हाँ पे आप productivity बहुत जादा करते हो, किसी के ऊपर dependent नहीं होते हैं, जाने कि 15 से अगर कम होते हो, तो dependent है, 64 से अगर aged है, तो भी आप dependent है, 15 से 64 age वाले demographic dividend का हिस्सा बनते हैं, जो हमारे देश में सबसे देखने को आपको मिलती है, तो इसका मतलब answer क्या बनेगा, it's high population in the age group of 15 to 64 years age, जाने के B option क्या बनेगा, correct answer बनेगा, answer is B option, next question, which other falling is not connective tissue, इन में से कौन सा संजो जी उत्तक नहीं है, कौन सा संजो जी उत्तक नहीं है, तो पहले देखे जी बोन, बिल्कुल है, बोन तो कैशम और फॉसफोरस की बनी होती है, दो हड्यों को जोडती है, फाइबर के साथ जोडती है, काटिलेजिस जो होते है, ये बिल्कुल जी connective tissue है, जो joints वगएरा के साथ, elbow, ribs के साथ जो जुड़ा होता है, ये भी आता है, blood बिल्कुल जी connective tissue है, ये fluid connective tissue है, तरल संजो जी उत्तक है, clear, ये भी आपका आता है, skeletal muscle is not the connective tissue, skeletal muscle जो है, कंकाल की mass patient जो है, वो कोई भी इसमें connective tissue नहीं आता, संजो जी उत्तक नहीं आता, अंसर इसमें क्या बनेगा, D option बनेगा, कोई उसने not पूछा था, D option is the correct one, next question, इन में से नमल निमल खित के उपर विचार करना ह जी, which of the above add carbon dioxide to the carbon cycle on the earth, जाने कि carbon dioxide जो है, जिसने carbon dioxide जो है, जिसने carbon cycle on the earth के अंदर जो है, एड करता है, देखें, carbon cycle के अंदर आपकी oxygen बाहर भी जाएगी, और अंदर भी आएगी, लेकिन इसने question ध्यां से देखें, specific इसने बोल दिया, एड करता है, photosynthesis में एड नहीं होती, जाने कि प्रकास insulation में add नहीं होती, वो carbon dioxide को use करता है, oxygen को use करता है, और water को use करता है, और glucose बनाता है, और oxygen छोड़ता है, तो इसमें तो add हो नहीं रही, इसमें तो use कर रहे है, respiration में बिल्कुल हो रही है, volcanic action के अंदर बिल्कुल हो रही है, जवाला मुखी करिया में, organic matters को decay क करते हैं, तो इसमें भी होती है, तो मतलब A option नहीं बनेगा, बाकी answer बनेगे, दूसरा, तीसरा, चौथा अंसर बनेगा, right answer, क्योंकि photosynthesis के अंदर, प्रकास insulation के अंदर हम oxygen, sorry, carbon dioxide को use करते है, add नहीं करते, add का मतलब क्या कि उस cycle के अंदर ज्यादा से ज्यादा आई, जब मतलब अगर हम नहीं बात करें, plants उसको खा गए है, मतलब atmosphere में नहीं रही, वैसे तो है यह ना, लेकिन otherwise वो तो खा गए है, तो इसका मतलब क्या हो गया, भी add ना होके, वो loss हो रहा है, carbon dioxide का, इसलिए answer क्या बनेगा, दूसरा, तीसरा, चौथा is the correct answer, next question, during whose rain did the Moroccan traveler, इबन ब इबन बतूता किसके टाइम पे आया था, 14th century में, यह आया था, मुहमद बिन तुगलग के टाइम पे, answer इसमें क्या बनेगा, D option बनेगा, मुहमद बिन तुगलग जो है, जिसे आप wisest fool of India भी आप कहते हैं, क्योंकि इन्होंने 5 काम ऐसे किये थे, short में बताऊंगा मैं इसक कि क्यों से 5 काम किये थे, ऐसे, डेली 2, दौलताबाद देवगिरी जो है, capital shift करी थे इसने, और दूसरा token currency की काम चलाया था, दुआब के अंदर double tax कर दिया था, और खुरासन expedition के लिए बात कर रहा था, जो है, इराक के लिए सब कुछ फेल हुआ था, और कुमाओं, hills के स्टेट नहीं बन सकती, obviously बात है, क्योंकि हिंदी बहुत जादा है, फिरोशा तुगलग, फिरोशा तुगलग ऐसे परसन है, जो जिनको slave रखने का बड़ा शौंक था, गुलाम रखने का, दिवाने बंदगन, दिवाने बंदगन जो है, इन्होंने बनवाया था, दिवान जो अलाउदिन खिलजी है, इनको दूसरा सिकंदर भी कहते हैं, क्योंकि इन्होंने पूरा का पूरा साउथ इंडिया तक जो है, रूल किया था, अलाउदिन खिलजी ने maximum मंगोल का जो है, देखा है, मंगोल को attack, जो है, maximum देखा है, और अलाउदिन खिलजी का जो original name था, अली गुर्षप, अली गुर्षप is the name, ये ध्यान रखिए, तो अंसर इसमें क्या बनेगा, जी, D option मौहमद बिन तुगलग, next, if RBI reduces the cash reserve ratio, it will, दिखे क्या ध्यान से समझे, cash reserve ratio, that is CRR, अब CRR का मतलब क्या होता है, कि अगर RBI जो है, कुछ पैसा, जो बैंक होते हैं, वो जमा करते हैं, किस form में, cash form में, जिसमें RBI जो है, वो bank को कोई भी ब्याज नहीं देती, ये चीज़ ध्यान रखिए, तो अगर bank जो है, RBI के पास पैसा जमा कर रहा है, तो इसका मतलब वो हम पे जमा हो रहे हैं, अब question क्या कह रहा है, कि अगर उसने reduce कर दे, अगर वो reduce कर जाने के, अगर मैं कहूं कि पहले 5 रुपे जा रहे थे, अब 4 रुपे जा रहे हैं, तो इसका मतलब bank के पास ज़्यादा पैसा आगया, और RBI के पास पैसा नहीं होगा, और इससे क्या कर रहे हैं, हम रिन निर्मान जो है, बढ़ा रहे हैं, obviously बादा bank के अगर पैसा आगय तो obviously बादा bank क्या करेगा, लोगों को जादा से जादा पैसा देगा market के अंदर, तो इसका मतलब increase credit creation हम कर रहे हैं, credit के लिए कर रहे हैं, तो अगर जो है, अगर वैसल जो है, बाह नीचे से काली हो जाए, तो उसमें आपको क्या देखने को आपको मिलता है, जब भी black portion आजाए ना, तो उसमें carbon particles आपके ज़्यादा होते हैं, और unburned carbon particles होते हैं, और इसका मतलब वहाँ पे fuel जो है, प्रॉपर तरीके से जल नहीं पाया है, तो answer इसमें क्या बनेगा जी, आपका B option बनेगा, the fuel is not burning completely, इंदर पूरी तरह से जल नहीं रहा है, answer इसमें B option बनेगा, next question, the largest committee of the Parliament of India, इसमें सबसे बड़ी committee जो है, पारलेमेंट की वह कौन सी है, estimate committee है, अनुमान समती है, जिसके अंदर 30 लोग होते हैं, और 30 के 30 लोग सबा से देखने को आपको मिलते हैं, और budgets वगरा के estimates वगरा देखने को आपको मिलते हैं, budget, estimate committee और public account committee जो है, व और साथ, पंदरा जो होते हैं, वो लोग सबा से, और साथ जो होते हैं, वो राजय सबा से देखने को मिलते हैं, public account committee जो होती है, ये क्या करती है, कि जितने भी CAG reports देते हैं, CAG जो publish करती है, CAG report को publish करने वाले authority वो है, PAC जिसे आपका public account committee कहते हैं, और answer इसमें क्या बनेगा जिसे आपका B option बनेगा, that is estimate committee is the correct answer, next question, which of the falling pollutant is the major contributor of the photochemical smog, photochemical जाने के light में chemical भी चल रहा है, smoke भी चल रहा है, इसमें देखिए ध्यान से words को तोड़ना है, photo मतला light, chemical मतला cynic, smoke मतलब जो दो चीजों से मिलता है, smoke, धुआ और fog, जो ठंड़क जो होती है, कोरा जो होता है, इन सारी चीजों से मिलते है, तो photochemical smog बनती है, अब बात यह है कि इसमें कौन से ऐसा major pollutant है, जो देखने को मिलता है, तो वो होया जी आपका, that is nitrogen dioxide, nitrogen dioxide is the correct answer, D option, और मैं आपको बता दूँ जैसे hydroperoxide है, peroxytile nitrate है, जो है आपका ozone है, ये आपके secondary pollutant है, ये भी गरते हैं, ये तो वो ही होगा primary वाला हिस्सा, तो answer इसमें क्या बनेगा, nitrogen dioxide, और इसके इलावा, इसके oxide के इलावा, nitrogen oxide के इलावा, carbon monoxide हो गया, particulate matters हो गया, mercury हो गया, तो these are also the primary pollutant, तो answer इसमें क्या बनेगा, D option बनेगा, next, cold liver oil from the fish is rich in which vitamin, देखें, दो vitamin होते हैं, mainly जो होता है, वो होता है, आपका मचली के, जो मचली का तेल होता है, उसमें vitamin D देखने को आपको सबसे जादा मिलता है, लेकिन no doubt उसमें vitamin A, B होता है, लेकिन answer इसमें D बनेगा, क्योंकि option अलग लग है, यहाँ पर आता है A and B, तो answer आप लगा देते हैं, कि A and B, तो answer इसमें क्या बनेगा, D option बनेग और vitamin D जो होता है, इसको और क्या कहते हैं, अप calcium फिरोल कहते हैं, sunshine vitamin कहते हैं, sunshine vitamin को कि sun की केरने से मिलता है, और इसकी कमी से rickets और osteo malicia होता है, जाने कि हड़ियां कमजोर हो जाती है, हड़ियों के लिए दो चीज़ चाहिए, एक calcium और एक phosphorus, vitamin B1 लिखूंगा मैं यहाँ पर ताके आपको याद हो, thymine, और इसकी कमी से होता है, berry berry, ठीक है, vitamin C जो होता है, vitamin C is called ascorbic acid, ascorbic acid कहते हैं, और इसकी कमी से होता है, scurvy, ठीक है, और vitamin A की अगर हम बात करें, vitamin A को हम कहते है, retinol, और इसकी कमी से होता है, night blindness, रात को नहीं दिखता, और एक होता है, zero ophthalmia, zero ophthalmia मतलब जो है आंखे सूख जाती है अंसर इसमें क्या बनेगा बी ऑप्शन बनेगा वाइटमिन डी जो भारतिया बहाँ के जो केंद्रीया संस्थान है वो कहाँ पी जाती के लिए और यहाँ पर लिखा हुआ है जी चनएई चनएई के अंदर वैसे तो इतना important नहीं है, बड़ बता देता हूँ, National Institute of, National Institute of Ocean Technology, National Institute of Ocean Technology, लेकिन अगर आप से पूछा जाए, National Center for Polar Research, ठीक है, National Center for Ocean and Polar Research, मुंबई के अंदर अगर हम बात करें, तो TIFR है यहां पर, TIFR, Tata Institute of Fundamental Research देखने को आपको मिलता है, ठीक है, और Central Institute of Fishery भी यहां पर है, Fishery का department, कोलकाता के अंदर अगर मैं बात करता हूँ, तो कोलकाता के अंदर आप एक याद कर लो, Saha Institute, यह पूछे जाते हैं पेपर में, तभी मैंने इतने लिख दिये, Saha Institute of Physics, अंसर इसमें D option बनेगा, next question, what are those bacteria that are long inside, इन में से सबसे जो बैक्टीरिया हैं, जो लंबे हैं, वो कौन से हैं, इन में से जो लंबे बैक्टीरिया होते हैं, वो होते हैं, बैसलाई, अंसर इस B option, और बैसलाई जो होते हैं, यह एक rod shape होते हैं, rod shape, इस तरीके से, ठीक है, rod shape होते हैं, spiral मतलब इस तरीके से, spiral, spiral जिसे आप vibrio कहते हैं, clear, cocus, cocus होते हैं, round वाले, इस तरीके से, जो होते हैं, clear, and vibrio, vibrio जो होते हैं, that is, sorry, spiral हो गया, यह होते हैं, spiral वाले spirulum कहते हैं उसको, ठीक है, और जो vibrio होते हैं, यह होते है कोमा शेट कोमा ठीक है ऐसे तो यह यह यादर रखना है आपको अंसर इसमें B option बनेगा बैसलाई सबसे लंबे होते हैं next हिमाल्या जो है इनमें से किसका उधारन है हिमाल्या जो है वो यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन है यंग फोल्ड माउंटेन है अब यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन का मतलब बता कि यह представ compile निक्स के कारण बनती हैं plate ये इसमें आपकी हीमाल्या एब कि यॉरेशन प्लेट आपकी यापस में मिलतम है और जो हिमाल्या से बढ़ते जा रहे हैं से देखने को आपको मिलता है तैथे सी से और ये कौन सी एक्जामपल है जी fold mountains की option is a is the correct answer और हमारे इंडिया में एक oldest fold mountain है और वो कौन सी है अरावलीज अरावलीज आर दा oldest fold mountain और अरावलीज की सबसे उची चोटी का नाम क्या है गुरू शीखर ये भी आपको याद रखना है तो answer इसमें क्या बनेगा a option that is fold mountains next what who has written the book of origin of species origin of species की जो है book किस ने लिखी है इन में से जिन्होंने theory of natural selection भी लिखा हुआ है natural selection की theory जाने के पराकरतिक चीजें कोई कोई select करता है तो वो लिखा हुआ डार्विन ने अंसर इस डी option डी option is the correct answer यहां पर मेंडल लिखा हुआ है father of genetics अनुवंश की के जनक कहते हैं मेंडल ने जो है पी plant की उपर जो है experiment किया था पाइसम सेटिवम इस नेम फुल जो जूलोगिक clear evolutionary 3 इन्होंने भी दी है यू लोगिक यू लोगिक ठीक है यह दिया रखना है और lineage का जो नाम है father of taxonomy कहते हैं कि कोई भी नई species आप डूनते हो नॉमनक्लेचर करते हो इनके according और lineage ने जो है एक binomial nomenclature का concept दिया था binomial nomenclature का लग क्योई नाम जो होता है genus है species है और lineage ने जो है एक चीज बुक लिखे थी that is system on nature system on nature ठीक है यह भी आपको दियान रखना है answer इसमें क्या बनेगा d option बनेगा darwin is the correct one next which of the falling country is the largest producer of saffron जो केसर है सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है वो है इरान डी option और इंडिया में जो है कश्मीर इंडिया में जो है कश्मीर से पैदा होता है और कश्मीर में saffron को जो है अभी status भी मिला है GI tag में मिला है geographical indicator next which of the falling polymeric material is used for making bulletproof jackets bulletproof jackets इसमें से किसके द्वारा बनाई जाती है वो है kevlar answer is c option is the correct answer मैं बात करता हूँ तो nylon 66 जो है आपके fiber ठीक है fiber textiles उसमें काम देखने को आपको मिलता है clear और rayon जो है ये बनता है cellulose से और artificial silk जो होता है आपका cellulose से बनता है बहुत important है cellulose जो है plant के outer layer होती है और decoron के अगर मैं बात करूँ कि ये high pressure जो आप ऐसे कहलो कि जो curtains बगएरा होते हैं न वो curtains बगएरा तो wet or dry जो होते हैं wet गिले और dry रहने वाले जो होते हैं वो decoron से बनते हैं तो ये चीज़ दिया रखनी है answer इसमें क्या बनेगा C option, Cavalry is the correct answer और अगर आपसे एक और पुछता हूँ कि lexon भी ना आप इन नाम याल कि lexon भी जो है bullet proof जो glasses वगएरा होते हैं उसमें यूज होता है as a polymer Next, Battle of Haldigati in 1576 was fought between Akbar and दिखें 1576 का जो यूद हुआ था Battle of Haldigati का वो किसमें और किसमें देखने को मिला था ये actually हम बोलते हैं कि अकबर और महराना परताप की जो है लड़ाई देखने को आपको मिली थी लेकिन अकबर ना लड़के महराना परताप से कौन लड़ा था मान सिंग लड़ा था मान सिंग ऑफ अंबेर लड़ा था तो ये लड़ाई किसमें अकबर और महराना परताप की अंसर इसमें B option बने पंद्रा सो चालिस में तो भगाई दिया था और ये हुई थी कन्नौज की लड़ाई बैटल ओफ कन्नौज जिसे आप बिलगराम की लड़ाई भी आप कहते हैं बिलगराम ठीक है ये भी आपको याद रखना है और शेशा सूरी का जो टॉम है वो कहांप है सासाराम बिहार मे सासाराम बिहार में शेशा सूरी का ओरिजनल नेम क्या है फरीद है और इन्होंने पुराना किला जो ओल्ड फोर्ट देली के अंदर इन्होंने बनवाया था हेमू विक्रम अदित्या की अगर मैं बात करता हूँ तो इन्होंने सेकंड बैटल आफ पानिपत लड़ी थी सेक अगर आप किस और मतलब खुद से अगर हम कहें कि कोई बॉड़ी है बॉड़ी का कोई हिससे से हमने हिसा लिया और दूसरे बॉड़ी की उपर लगा दिया मतलब सेम बॉड़ी की अगर हम बात कर रहे हैं सेम बॉड़ी की तो ऑटोग्राफ अगर हम आइडेंटिकल इंडिविजियल की बात कर रहे हैं तो आइसोग्राफ एलो मतलब डिफरेंट होता है एलो का मतलब यह होता है कि हां कि हमने जो है स्पीशी सेम रखी है इसमें स्पिशी सेम का मतला हैं हमारी फ्यूमन है human category के अंदर ही लिखिन अपिया को लगा सकते हो फिमेल का मेल को लगा सकते हैं कोई भी जो है बॉडी का हिस्सा ठीक है डेटिस कॉल्ड अगर आप ट्रांस्प्रांट कर रहे हैं मतलब genetically चाहे transplant कर रहे हैं तो that is called allograft अगर same species में कर रहे हैं अगर आप xenograft कर रहे हैं तो इसका मतलब आप different species का इस्तेमाल कर रहे हैं यहां पर जातियां ही दो अलग-अलग कर दी animal हो सकता है, human मतलब mammal category हो सकती है कोई और species भी हो सकती है इसमें अगर आप different species का करोगे तो that is called xenograft यह clear होना चाहिए, answer इसमें B option बनेगा next, atomic number जो होता है परमानू संख्या जो होती है किसी भी atom के बीच में वो क्या द्रशाती है, वो उसका proton दिखाती है answer इसमें क्या बनेगा B कई बच्चे कहेंगे, sir electron proton और electron राबर होते हैं लेकिन exact definition जो atomic number किया है वो है proton और जो आपका एक होता है mass number mass number होता है mass number क्या होता है? proton plus neutron ये भी आपको दियान रखना है for example, c612 तो 12 जो होता है, ये mass number होता है उपर वाला और नीचे वाला जो होता है atomic number होता है और इसमें neutron कैसे निकालते हैं? mass number minus atomic number तो इसमें कितने बन जाएंगे? 6 neutron बन जाएंगे तो ये number of neutrons निकालने के लिए फिनोमेना है neutrons हो, ठीक है? ये दियान रखना है mass number minus atomic number 12 minus 6 is equal to 6 answer is B option इलेक्ट हुआ था ठीक है? तो वो कौन है? दादा बाई नरोजी दादा बाई नरोजी जो इलेक्ट हुए थे 1892 के अंदर जब पहली बार indirect elections की बात करी गई थी और ये इलेक्ट हुए थे liberal party से liberal party से और finsbury से finsbury ये धियान रखना है पहले ब्रिटिश इंडियन MP बने थे ये और जैपरकाश नरायन जी की अगर मैं बात करूँ तो 1934 के अंदर जो है इन्होंने Congress Socialist Party जो है बनवाई थी सरोजिन नाइडू जो है 1925 के अंदर कानपूर सेशन के अंदर जो है पहली Indian female जो chair person बनी थी पहली Indian अगर आपसे पहली male पहली female पूछा तो 1917 के अंदर एनी बेसेंट थी वो जो बनी थी और ये सरोजिन नाइडू 1995 कानपूर में बनी थी अंसर इसमें B option बनेगा गंगा is the result of the confluence of the river बागिरती and अलकनन्दा at which place देखे जब एक जगा से आती है अलकनन्दा और सरी बागिरती और एक जगा से आती है अलकनन्दा ये मिलते कहाँ पे हैं ये मिलते हैं देव परियाग में तो अंसर इसमें क्या बनेगा ये option बनेगा दे प्रियाग में मिलते हैं और ये बनता है आपका confluence और गंगा रिवर स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पर लिखा हुआ एक करण प्रियाग करण प्रियाग भी जो है आपकी अलकनंदा आती है और पिंडर रिवर आती है मंदाकनी रिवर मिलती है तो आपका रुद्र प्रियाग होता है यह प्रियाग बहुत बार पूछे जाते हैं लिख ले ना सारी अंसर इसमें क्या बनेगा यह ऑप्शन बनेगा गांदी जी ने साउथ अफरीका के अंदर कौन सा पेपर जो है एडिट किया था तो उसका नाम है इंडियन ओपीनियन अंसर इसमें क्या बनेगा ए ऑप्शन बनेगा हरीजन भी इनका है यंग इंडिया भी इनका है और माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ भी इनकी ऑटो इसमें ब्रह्मो समाज के संस्तापक राजाराम मुराय उनकी डैथ के बाद जो है ब्रह्मो समाज की काराबार इनके हाथ में आ गया था अंसर इसमें क्या बनेगा ए ऑप्शन इंडियन ओपीनियन गांदी जी ने साउथ अफरिका से लिखा था नेक्स्ट सार टेस्ट ओफ लेमन जाने कि खटा सुआद आता है जी निम्बू का वो किसके प्रेजन्स के कारना आता है क्योंकि निम्बू के अंदर होता है सिट्रिक असिड अंसर इस ए ऑप्शन clear acidic acid मैं आपको बताया था vinegar, cirka के अंदर, ethanoic acid कहते हैं oxalic acid होता है tomato के अंदर और ये जो है stains के जो निशान होते हैं उसको भी मिटाने के लिए काम आता है rust spot को formic acid जिसे आप mythenoic acid भी कह देते हैं formic acid is mythenoic acid और ये जो होते हैं चीटियां ants जब वो कारती हैं तो formic acid हमारी body में चला जाता है answer is a option next under the provision of which articles of the constitution of india can भारत रतना award not be used as a prefix or suffix of the recipient name जाने के किसी नाम के आगे और किसी नाम के पीछे जो है वो भारत रतन नहीं लग सकता ये किस article में लिखा गया है ये लिखा गया है article 18 के abolition of titles के अंदर लिखा गया है और जिर्फ दो आप title लगा सकते हो अगर एक आपका academic title लेके आ सकते हो और एक जो military titles होते हैं वो आप नाम के आगे पीछे लगा सकते हो बाकि और कोई title आप लगा नहीं सकते हैं और answer is c option और ए जितने भी आपकी racial discrimination जो होती है ठीक है discrimination, prohibition of discrimination between the citizens on the grounds of the religion, race, sex, caste, descent, place of birth, residence इसके उपर और article 19 के अगर मैं बात करता हूं तो article 19 जो है freedom of speech order expression का आता है answer इस में क्या बनेगा D option article 18 next question which of the following schedules contain the special provision of the tribal areas in the four north eastern states of the Assam, Meghalya, Tripura और मिजोरम जाने के चार area की administration की बात कर रहा है और चारों के चारों जो है अनिसूची शेत्र हैं ये कौन से schedule में बात करी गई है ये 6th schedule में बात करी गई है answer is d option इनके इलाबा भी जो scheduled areas है उसमें बात करी गई है 5th schedule के अंदर, 5th schedule के अंदर, 3rd schedule में बात करी गई है, Oath की, शपत की बात करी गई है 2nd schedule के अंदर salary की बात करी गई है, ठीक है और पहले schedule में आप union और states की बात आप करते हो, तो answer इसमें क्या बनेगा d option, 6th schedule is the correct one next सतरिया is a classical dance form of सतरिया जो है वो किस कौन सी state का classical dance form है वो है असम का answer is C option is a correct answer C option और एक बी हुँ dance भी है जी असम में मनीपुर में मनीपुरी हो गया और जो उत्रपरदेश में जो है classical dance अगर मैं बात कुन तो रसीला रसीला, swang, folk dance वगएरा ये देखने को मिलते हैं अंदरपरदेश में कुचीपुडी और नौर्थ इंडिया के अंदर जो है आपका जैसे उत्रपरदेश वगएरा में कथक नौर्थ इंडिया में कथक, नौर्थ वेस्ट और सेंटर इंडिया में भारत नाट्यम भी याद कर लो, भारत नाट्यम जो हो है तमिल नाडू में मोहनी अट्टम, केरल के अंदर, केरल के अंदर एक और याद कर लो, कथकली कथकली, केरल के अंदर, ठीक है ये सारे ये dance form आपको याद होने चाहिए अंसर इस C option, असम इनमें से कौन सा ऐसा आर्टिकल है, जो क्याक के बारे में हमें बताता है Comptroller and Auditor General, जाने के भारत के नियंतरन एम महा लिखा प्रिक्ष के बारे में ये क्या करता है, गर्मेंट के अकाउंट को अडिट करता है, सेंटर और स्टेट के अकाउंट को 343 के अंदर, आर्टिकल 110 की अगर मैं बात करता हूं, तो इसमें Money Bill का concept लिखा गया है दनविदेक Bill का, आर्टिकल 124 Supreme Court के बारे में, इसका उल्टा कर लो 214, ये लिखा गया है High Court के बारे में अंसर इसमें क्या बनेगा, A option बनेगा, 148 is the correct answer, अंसर is A option Algal Bloom results from, जैसे आप पानी में देखते हो न, वो हरा हरा सा जम जाता है, वो actually पता है क्या होता है Actually उसके अंदर nutrients बहुत जादा हो जाते हैं, अगर nutrients rich हो जाए, तो उसको आप कहते हो Algal Bloom, और यह किसके कारण होता है, Eutrophication के कारण, Soup Potion के कारण, अंसर is C अगर same case में nutrients बढ़ जाए, तो आपका Eutrophication आए या, अगर suppose करो कि भाई किसी चीज की जो है toxicity बढ़ जाए Toxicity अगर आपकी पानी में बढ़ जाए, अगर nutrients बढ़ जाए, तो Algal Bloom, Eutrophication, अगर toxicity बढ़ जाए, तो Bio Magnification, यह आपको ध्यान रखना है अंसर इसमें क्या बनेगा, C option बनेगा, that is Eutrophication Next, The Painting of Bharat Mata was originally done by, पेंटिंग जो है वो किसने बनाई थी, भारत माता की इन में से, तो वो बनाई थी, अभेंदरनाथ टेगोर अंसर इसमें क्या बनेगा, D option बनेगा, अभेंदरनाथ टेगोर जी ने रवेंदरना टेगोर जी ने, जो है, रवेंदरना टेगोर जी को आपको Goodew कहते हैं और इन्होंने दो बुक्स लिखी है, याद रखना है आपको, Goodew किसने बोला था, Mahatma Gandhi ने बोला था और इनको Mahatma का title Goodew जी ने दिया था, Rohindranाथ टेगोर ने दिया था और इन्होंने दो बुक्स लिखी है डैडिस काबूली वाला और गितांजली गितांजली और इनको बार्ड ओफ बेंगॉल भी कहते हैं बार्ड ओफ बेंगॉल यह ध्यां रखना है थोड़ी सी हन्राइटिंग एदर उदर है लेकिन बोलने में सही है जामिनी रोय पेंटर हैं नंदालाल बोउस जो है एक उरिन्टल स्कुल आफ आठ चलाया गया था उरिन्टल स्कूल आफ आठ कॉलकादा के अंदर उसमें पहले उन्टल लेषप लेशन फ़ेश ubiqu ले परसन नंदालाल बोस थे अंसर इसमें D option बनेगा जाने कि जलेवाला बाग मेसेकर के लिए जनरल डायर ने गोलियां चलाई थी और इसको डेड मतलब एक था जनरल डायर जिसने गोलियां का आदेश दिया था और एक था माइकल ओ डायर माइकल ओ डायर माइकल ओ डायर जो जो चीफ था कहां का लेटनेंट था कहां का पंजाब का और इसको मारा गया था और इसको मारा गया था शहीद उद्दम सिंग जी ने इनको मारा था उद्दम सिंग ने मारा था जो है that is 1940 के अंदर, 1940 के अंदर, 1940 के अंदर, जतिन दास, जब बगसिंग ने लहार के अंदर, जो है बुकरताल करी थी, 64th day के उपर जिसकी जान गई थी, वो जतिन दास थी, वीर्ज सावरकर, जो है आपकी बुक लिखी गई है, जी, वीर्ज सावरकर ने, The First War of Independence, 1857 के लिए, हसरत महानी जो है, बड़े, communist leader है, communist party के, founder leader में आते हैं, और एक उर्दू language के काफी, बड़े विख्यात कवी है, answer is C option, इन में से कौन सा ऐसा article है, जो uniform civil code के बारे में बताता है, जो uniform civil code के बारे में बताएगा, इन में से कौन सा article है, वो है, article 44, answer is में A option बनेगा, और Goa एक ऐसी state जहां पर सिर्फ और सिर्फ uniform civil code है, अब uniform civil code क्या है, कि आपने जो है, आपके personal laws जो है उसको खतम कर दो, personal laws का मतलब जैसे शरियत law होते हैं, और जो हमारे धर्मों के अंदर हैं, हिंदू के, Christians के, अपने अपने धर्म है, आप अगर उस धर्म को नहीं मानना चाहते हैं, और अपना जो है, अलग से काम करना चाहते हैं, तो आप कानूनी सहायता ले सकते हैं, और कानून के दाइरे में रहके काम कर सकते हैं, कोगि कानून का कोई भी धर्म नहीं है, the country has no religion, country सब धर्मों की respect करती है, लेकिन country धर्म के according काम नहीं करती, तो ये article 44 में लिखा गया है, और आर्टिकल 45 के अंदर 0 to 6 years के बच्चों को पढ़ाना, जो है states की duty होती है, 46 के अगर मैं बात करूँ, scheduled, जो आपके scheduled cast और scheduled tribe वाले लोग हैं, उनको protect करना, उनको justice provide करना, वो आर्टिकल 46 में लिखा गया है, आंसर इसमें 44 बनेगा, A option, who founded the city of Agra, एक करी थी निजाम शा ने, निजाम शा, निजाम शा वो हैं, जिनों ने, जो है, इनको कहते हैं, सिकंदर लोधी, अंसर इसमें A option बनेगा, सिकंदर लोधी, अच्छा, one more question is, जो है, गजे सिकंदरी, गजे सिकंदरी, जो जमीन को मापने का जो तरीका दिया था, और सिकंदर लोधी, लोधी वंश्ते बिलॉंग करते हैं, तो लोधी एक ऐसा वंश्ता जो पहली अफगान डैनेस्टी थी, इंडिया के उपर जिनों ने रूल किया था, अकबर, इनों ने जो है, गुजराद जीतने के बाद बुलंत दरवाजा बनाया था, फिरोशा तु पुश्यमित्र शुंग ने नहीं दिया था, अंसर इसमें D-Option बनेगा, शुंग डैनेस्टी के फाउंडर है, बृदरत एक लास्ट मौरे एंपरर था, उनके कमांडर जीफ थे कौन, पुश्यमित्र शुंग और पुश्यमित्र शुंग ने बृदरत को मारा था, और अप जिनोंने फोर्थ बुधिष्ट काउंसिल करवाई थी कश्मिर के अंदर, और हीनयान और महायान यहां पर डिवाइड हो गए थे, कोरिया, चायना, जापान इनने बुधित्र धर्म फैलाया, अशुक जो है जिनोंने थर्ड बुधिष्ट काउंसिल करवाई थी, पाटले परचार करने के लिए हर्श वर्दन ने भी किया है answer इसमें D option बनेगा which one of the falling rulers constructed a road from the East Bengal to Peshawar Kalsad के आजम इस road को GT road के नाम से भी आप जानते हैं और ये कौन से that is Shesha Suri answer is D option बनेगा, Shesha Suri के बारे में discuss कर चुके हैं बहुत सारी चीज़ें जहंगीर के बारे में याद करिए जहंगीर जो है painter king है जहंगीर के दरबार में आगरा के किलें पे एक जंजीर लगी होती थी सोने की उसको आप कहते थे chain of justice न्याए जंजीर chain of justice लगी होती थी ठीक है, अकबर के बारे में answer is D option बनेगा which one of the falling can be said to be essentially related to the polar front theory polar front theory जो है वो किसके साथ लिखती है, polar front theory जो है आपके इस temperate area के अंदर बनती है temperate cyclones बनते है ठीक है और ये zone जो होता है 35 से लेके 65 degree तक बनता है और जिसमें आपके जो हवा आ रही होती है, जाने के एक आती है subtropical subtropical जो हवा आती है, वो subtropical से आती है और polar high से आती है subtropical high belt से और polar high pressure belt से आती है जैसी हवा दोनों मिलती है तो यहाँ पे polar front बन जाता है for example, अगर मैं earth को लूँ 0 degree, फिर उसको 30 लेलो उसके बाद जो है 65 के बीच में लेलो उपर बन जाता है polar जाने के polar high high temperature, high pressure और नीचे होता है जी आपका that is subtropical ठीक है तो अब हवा उपर जाएगी, यहाँ से नीचे आएगी तो इससे क्या होगा जी जहाँ से बीच में मिल जाएंगे that is called polar front उसको आप कहते हैं और यह बनते कहाँ पर temperate cyclone वाला part कहते हैं और temperate cyclone को आप और क्या कहते हैं extra tropical cyclone extra tropical यह भी आपको यहाँ रखना है anti cyclone जो होते है northern hemisphere के अंदर clockwise होते हैं और southern hemisphere में उल्टे हो जाएंगे that is anti clockwise और anti cyclone के अंदर center में high pressure zone होता है बाहर low pressure tropical cyclone की बात करें तो center में low pressure होता है और outside high pressure होता है tropical cyclone जो है आपके northern hemisphere में नदर hemisphere में वो anti clockwise होते हैं southern hemisphere में clockwise देखने को मिलते हैं inter tropical convergence zone जहाँ पे trade winds जो है आपकी मर्ज होती है और equatorial truff बना देते हैं low pressure zone होता है यह वाला ITCZ वाला answer इसमें क्या बनेगा C option temperate cyclone इन में से विने पत्त्रिका के जो author है वो कौन है विने पत्त्रिका विने पत्त्रिका के author जो है वो कौन है इन में से that is तुलसीदास जी तुलसीदास जी is the correct answer और तुलसीदास जी ने एक book लिखी थी और रामचृत मानस रामचृत मानस लिखी थी कबीर जी की जो हैं बीजक स्टोरी बड़ी फेमस हैं दोहे बड़े फेमस हैं और सूर्दास ने जो दो books लिखी थी that is सूर सरावली सूर सरावली और सूर सागर सूर सागर नाम की दो पुस्त के लिखी थी यह याद रखे अंसर इसमें क्या बनेगा विनेपित्र का A option तुलसी दास इसदा करेक्ट वान the temperature of water for BOD maintained मतलब BOD को maintain करने के लिए measure करने के लिए जो है temperature कितना रखा जाता है वो 20 degree centigrade रखा जाता है BOD है क्या dissolved oxygen जितनी है that is called BOD अगर suppose करोगी यहाँ पर fish वगएरा रहनी है तो जितनी उनकी need होगी that is called BOD और optimum हम measure करते हैं 20 degree centigrade के उपर अगर suppose करोगी इसमें pollution बढ़ जाए pollution अगर जादा हो गया तो obviously बात है जो fish वगएरा होगी जानवर वगएरा होगी नीचे तो सांस नहीं ले पाएंगे oxygen कम हो जाएगी तो इसका मतलग क्या है उस टाइम पर BOD बढ़ जाएगी ध्यान रखना डिमांड बढ़ जाएगी चीज की तो answer इसमें A option बनेगा which सुल्तान demanded half the crop on the land after the measurement as revenue revenue measure करने के बाद जो है half land कौन लेता था half जितने जो सुल्तान demand half the crops on the land मतलब land के उपर जितनी crop होती थी वो half लेता था वो कौन थे that is allow then kill जी answer इसमें क्या बनेगा C option बनेगा और इन्होंने market reform भी बड़े अच्छे किया है शाने मंडे की post त्यार करी थी शाने मंडे ताके proper तरीके से ध्यान रखा जाए बल्बन बल्बन जो है इन्होंने blood and iron policy follow करी है और इन्होंने अपने आपको जो है न्याबते खुदाई न्याबते खुदाई बोलते थे और deputy of God बोलते थे बल्बन ने जो है system start क्या था सिजदा और पैबोस सिजदा जो होता था वो सलाम करके आना और पैबोस आके पहले इसके पैरों को चूमना इल्टुतमिष जो था इल्टुतमिष जो है real founder हम कहते हैं of the दिल्ली सल्तनात इल्टुतमिष को slave of the slave भी कहते हैं और जो है इन्होंने कुतम मिनार की construction को complete करवाया था और प्लस इसकी बेटी है रज्य सुल्तान जो medieval India में पहली महिला स्टासक बनी थी दिल्ली के उपर मौमद बिन तुगलक मौमद बिन तुगलक के बार मेडिसस कर लिया था इनको हम wisest fool कहते हैं इंडिया को हम कहते हैं पहले नंबर आर्टिकल के अंदर यूनियन ओफ स्टेट्स का मतलब क्या है स्टेट्स हैं भाई और इसमें यूनिन टेरिट्रीज वगरा देखने को आपको मिलती है और अगर आपसे पूछा जाए टेरिट्रीज ओफ इंडिया का मतलब क्या है तो टेरिट्रीज ओफ इंडिया का मतलब क्या है कि इसमें आपकी स्टेट्स आती है यूनिन टेरिट्रीज आती है और कोई भी territory जो है हमने acquire कर रखिया बाहर से वो आती है इसके अंदर और union of states सिर्फ और सिर्फ states राज्यों के बारे में बात करता है तो इसमें आपका answer क्या बनेगा जी आपका option A is the correct answer union of state हम कहते हैं A seal found from the Mohan Zadaro has depicted a god with three heads and horns surrounded by animals who is the god दिखे उसके asccing है और god है इस तरीके से है इस तरीके तो नहीं है जैसे हमारे जो बगवान शिव हैं वैसे दिखते हैं और वो थे पशुपती पशुपती महादेव जिसे आप आज कर शिव बगवान के नाम से जानते हैं इनके surrounding में जो है आपके animals देखने को मिलते हैं और वो animals कौन कौन से है यह बफैलो है ठीक है elephant है और tiger है और rhino है यह देखने को आपको मिलते हैं और पैरों में दो deer देखने को मिलते हैं यह चीज दियान के इंद्र को हम कहते हैं इंद्र को पुरंद्र भी कहते हैं और god of rain यह भी हम कहते हैं और जो गड़ड़ाहट होती है थंडर्स्टॉम होती है वो इंद्र भगवान की कारण होती है जो उस टाइम पर मानते थे अंसर is c option is the correct one नेक्स्ट वैन नेम दा टू रिसर स्टेशन मेंटेंड बाई इंडिया इन अंटार्टिक अंदर जो है इन में से कौन से ऐसे स्टेशन भी है हमादरी हादरी है आक्टिक सर्कल मेंगा और मैंने आपको बताया था कि polar एंटर है नेशनल इंस्टिूट है यह निए और वो कहां पे है गो आ और वो कौन थे Edward Jenner, answer इसमें क्या बनेगा, B option बनेगा, Edward Jenner is the correct answer, और Edward Jenner ने smallpox को खतम किया, और James Simpson लिखा गया है, इन्होंने chloroform का concept दिया था, as an aesthetic, जो हम डॉक्टर्स वगरा यूज करते हैं, तो यह जियां रखना है, Christian Barnard की अगर हम बात करें, तो इन्होंने heart transplant किया था, पहली बार, heart transplant के बारे में बात करी थी, Alexander Flaming की अगर हम बात करें, तो इन्होंने penicillin डूंडी थी, और यह antibiotic है, penicillinum notatum से बनी थी, यह चीज धियां रखिए आप, answer इसमें क्या बनेगा जी, आपका B option, Edward Jenner is the correct one, who was the first magician to be, felicitated with a Bharat Ratna, highest, highest official है, sorry, highest civilian award है, 1954 में बना था, बनाया गया था, और एक साल में तीन लोगों को ही मिलता है, 1954 में तीन लोगों को ही मिला था, सी राज गोपला चारिया, और सरवपाली रादा कृष्ण जी, और सरवपाली रादा कृष्ण जी, and one more is, one more is Rabind, I forgot the name, सी राज गोपला चारिया, सरवपाली रादा कृष्ण जी, and one more person is there, सी राज गोपला चारिया, सरवपाली रादा कृष्ण जी, चलो मुझे थर्ड, थर्ड आप मुझे नाम लिखके बताइए, मेरे नाम दिमाग से निकल गया, कि कौन सा नाम था, थर्ड नाम बताइए मुझे, तो पहला magician कौन थे, पूछ रहे हैं, तो वो थे, MS. Subha Lakshmi, MS. Subha Lakshmi is the correct answer, answer इसमें क्या बनेगा, B option बनेगा, B option, which of the falling is the outer layer of the earth, that is made of plates, which fit together like a jigsaw puzzle, देखे, earth है, तो जो इसकी layer है, outer वाली layer है, वो इस तरीके से zigzag motion में देखने को आपको मिलती है, चीक है, और यह क्या होती है, that is lithosphere, answer इसमें क्या बनेगा, A option, lithosphere is the outer layer, जो zig saw pattern में देखने को मिलती है, biosphere वो वाला पार्ट है, जहां पर आपका living part देखने को मिलता है, जहां पर लोग रह सकते हैं, mesosphere जो है, वो earth के अंदर, atmosphere का पार्ट है, जो आपकी coldest layer है, coldest layer है, esthenosphere जो है, आपका lithosphere के नीचे है, lithosphere के नीचे और mental के ऊपर, लिटो स्फियर के उपर नीचे और मैंटल के उपर देखने को मिलता है अंसर इसमें क्या बनेगा आपका लिटो स्फियर इस दा करेक्ट अंसर How many bones are in the sharkfish? Sharkfish के जो है कोई भी दांत नहीं होते ये bone less होती है cartilages की बनी होती है ये Cartilages की बनी होती है तो उनसे इसमें B option बनेगा यह याद रखना है exception है कि shark fish zero bones which one of the falling is true regarding the disinflation जाने के मुद्रा अब सफीती जब होती है विघटन होता है तो उसमें condition क्या होती है देखे एक होता है inflation inflation का मतलब क्या होता है भाई rate बढ़ रहे हैं एक से तीन होगा तीन से पांच होगा पांच से साथ होगा यह rate बढ़ गए तो inflation होगा इसका उल्टा ले लो अगर हम इसको कम कर रहे है साथ पांच तीन एक ऐसे चल रहा है तो that is called disinflation और disinflation हमेशा एक चीज दे रखना disinflation का मतलब क्या होगा यह positive sense में रहेगी positive मतलब एक तीन पांच इसमें रहेगी जाने कि साथ के बाद पांच तीन एक ऐसे रहेगी अगर हम बात करें deflation के deflation जो होता ना वो zero भी हो सकता है negative में भी चला था minus one minus two जाने कि आपके उपर करजा चड़ने लगया आपके उपर वो होने लगया मतलब I mean उसे ब्याज पढ़ने लगया तो अगर minus में भी जा रहे हैं तो that is called deflation अगर आप positive में हैं तो disinflation तो disinflation का मतलब क्या हो गया कि ए positive तरीके से आपने कमी करी है चीजों के rate की कमी कही है बर नुकसान नहीं हो रहा उसे तो वो क्या होता है a decrease in the rate of inflation in the inflation in a specified period तो answer इसमें क्या बनेगा C option बनेगा एक विशिष्ट अबदीक में अंदर मुद्रा सफिती की दर में कमी करना that is called आपका disinflation कहलाता है answer is C option which one of the following industry is not included is not included in the 8 core industries of India इंडिया से 8 core industries के अंदर कौन सा पार्ट नहीं आता fertilizer आता है जी steel आता है natural gas आता है cotton नहीं आता तो answer इसमें क्या बनेगा C कपास is the correct answer इसके इलाबा भी अगर हम बात करें तो coal आएगा चौथा coal आगया आपका crude oil आएगा पांचवा natural gas लिखा हुआ है refinery refinery product 6 हो गए fertilizer लिखा हुआ है steel लिखा हुआ है cement cement के बाद electricity तो ये आपके 8 core sectors है इंडिया के तो answer इसमें क्या बनेगा आपका C option is the correct answer ये 8 core industries के बीच में नहीं आती है next a pillar containing inscription from the three different period that is Maurya, Gupta और Mughal period is located at ये कहां पे है ये Allahabad inscription लिखी गई है तो ये जो है यहां पे Mughal, Gupta और Mughal का जो है जिकर किया गया है और इसमें समुद्र Gupta की बात करी गई है Napoleon of India के बारे में बात करी गई है Mughal Emperor में जहांगीर की बात करी गई है clear और Maurya में अशोक की बात करी गई है और ये प्रियाग प्रशस्ती inscription है प्रियाग राज के अंदर बाकी जो है नंदनगर, तोपड़ा, रुमन देई ये अशोक ने बनाई है रुमन देई आप याद कर लिजे और रुमन देई जो है लुम्बिनी के अंदर है और ये बर्थ प्लेस है किसका? गौतम बुध जी का जो बर्थ प्लेस है यहाँ पे रुमन देई पिल्डर inscription है जो अशोक ने बनवाई थी अंसर इसमें क्या बनेगा? C option बनेगा Who is the author of मरिच कटिका मरिच कटिका की जो पुस्तर के author है वो इनमें से कौन है? मरिच कटिका की जो अंसर है वो है शुद्रक शुद्रक is the correct answer C option is the right answer वारा महीरा की अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने पंच सिधान्ती का नाम की पुस्तर लिखी है ऐसी चीज नहीं है जो बुद्ध कला का बौधिक कला का जो है बौध कला का परदाश्चन नहीं देती तो वो है गोपूराम गोपूराम जो है आपके South India के अंदर जो मंदिर होते हैं ऐसे गेट लगा होता है और ऊपर ऐसे मंदिर बना होता है प्रपर तरीके से ये मंदिर बना हुआ है और नीचे गेट है इस इस कला गोपूराम ये गेट जो होता है गोपूराम होता है ये अनेगा बनेगा B option स्तूप जो है बुधिस्टार्ट में है विहार जो होते हैं विहार होते है जहां पर आपको residence जैसे monks वगएरा रहते हैं चैत्या होते हैं जहां पर आपकी religious hall होते हैं और जहां पर लोग चिंतन वगएरा करते हैं और पूजा वगएरा करते हैं अंसर इसमें क्या बनेगा? B option बनेगा इन में से किसे bill धनविदेक bill जो है money bill नहीं समझा जाएगा article 110 में है president की permission से लेके आना पड़ता है लोगसवा में आता है पहली बार और speaker इसके उपर sign करते हैं तो money bill कहलाता है 14 दिन के अंदर अंदर पास करना जुरूरी होता है तो जिसमें क्या कौन सी चीज़े नहीं लिगी होती है मैंने पहले आपको समझा दिया था यहां पर option आगे देखते है the bill which imposes tax यह तो आएगा जी यह तो आपका क्या है धनविदेख bill होता है a bill related to the taking of money the government of India जनके money निकाल रही है government of India यह भी लिखा होगा a bill that is not from the consolidated fund of India यह नहीं होगा ठीक है यह नहीं होगा और appropriation funds bill होता है यह भी आपका money bill के अंदर रिखा होता है तो मतलब ऐसा bill जो आपका भारत की संचित निदी से consolidated fund of India से ना हो तो वो देख bill नहीं होता answer इसमें C option बनेगा the member of the constitution assembly which enacted the constitution of India जाने कि जब हमारे सविधानिक assembly बैटी थी तो पहले तो 389 लोग थे और इसमें लोग जो है वो elect के कहां से आये थे actually इनका indirect election हुआ था अपर्टेक्ष तरीके से चुनाव हुआ था और अपर्टेक्ष चुनाव जो होते हैं elected लोग करते हैं इनमें से कथन बताईए जी कौन से सही है true for the sound इनमें से कथन बताना है sound waves are transfer waves ये गलत है जी ये transfer waves ना होके कौन सी waves होती है longitudinal लंबी waves होती है audible frequency have the frequency range of 20 kilo hertz and above ये गलत है जी 20 से 20,000 hertz देखने को आपको मिलती है दूसरा point भी आपका गलत हो गया sound waves require medium for propagation बिल्कुल एक medium की जुरूरत होती है vacuum में travel नहीं कर सकती इसलिए इसको mechanical waves कहते है mechanical longitudinal waves ये तो point आपका बिल्कुल सही है dawn periodic waves are termed as noise obviously बात है अगर आपकी sound जो है ऐसे ऐसे आ रही है तो obviously बात है वो क्या हो जाएगी noise होगी तो third और fourth statement आपकी correct answer बनेगा D option is the right answer which is not mentioned as a greenhouse gas in the Kyoto Protocol to the United Nations Framework Convention on the Climate Change Kyoto Protocol जो है जापान में sign हुआ था और प्लस इसमें six greenhouse gases को बताया गया था carbon dioxide, methane, nitrous oxide, sulfur hexafroid, hydrofluorocarbon, perfluorocarbon ये दिये गए थे इसमें देख लो जी carbon dioxide तो है carbon monoxide नहीं है methane है, nitrous oxide है बिल्कुल है तो answer इसमें not पूछा गया था कि कौन सी नहीं है हाँ, not पूछा गया था कौन सी नहीं है तो answer इसमें क्या बनेगा B option carbon monoxide is not a greenhouse gas clear answer इसमें B option बनेगा B option is the right answer who started the Tamil weekly magazine it's called Kudhi Arasu Kudhi Arasu जो है यह book किसके द्वार लिखी गई है यह वो है जिनने Dravidian movement को बड़ा जो योगदान दिया था और self respect movement self respect movement Tamil Nadu में start करी थी और यह है that is E.V. Ramaswamiji answer इसमें क्या बनेगा C option बनेगा E.V. Ramaswamiji C option is the correct one As per interpretation by the Supreme Court of India tapping of phone phone call infect the fundamental rights provided in the article dash of the constitution अगर आप किसी का fundamental right छीन रहे हो और tap कर रहे हो तो उसका मतलब उसकी privacy छीन रहे हो तो privacy छीनना किसमें article 21 में है क्योंकि right to privacy is under article 21 तो यह आपका answer बनेगा जी A option article 21 के अंदर लिखा गया है 24 number article है कि जिसमें आप 14 साल से कम बच्चे को आप labor नहीं करवा सकते 25 में आप कोई भी धरम को अपना आ सकते हो प्रोपगेट कर सकते हो 22 number article में आप किसी भी बन्दे को अगर पकड़ रहे हो तो उसको उसका कारण पता होना चाहिए और यह अगर कोई बन्दा अपना lawyer लेके आना चाहता है तो वो लेके आ सकता है 22 number article में लिखा गया है तो answer इसमें A option बनेगा article 21 के अंदर लिखा गया है which are the following archaeological sites have evidence of pit dwelling pit dwelling मतलब खुआ जो गड़ा होता है जो बनाद पंजाबी में वोलता है खुँ ठीक है तो that is गड़े में बसने के परमान है तो वो कहां पर है बुर्जहम बुर्जहम is the right answer B option is the right answer मेहरगड जो है मेहरगड एक ऐसा इलाका है in the context of the state and administration of the दिल्ली सल्तना the term mukti means mukti word जो यूज किया गया था वो खिलजी डिनेस्टी के टाइम पे यूज किया गया था और otherwise दिल्ली सल्तनात में टाइम नाम यूज हो गया था इक्तादार इक्तादार वो होते थे जो इक्तादार को संबालते थे अब इक्तादादार का नाम चेंज हो गया था मुक्ति के अंदर और यह कौन से टाइम की बात आ रही है खिलजी और तुगलक के टाइम की बात आ रही है तो इसका मतलब इसमें क्या बनेगा B option is the correct answer Who composed the Aeol inscription Aeol inscription जो है किसकी रचना है Aeol inscription है रवी कृति की inscription है Answer is A option रवी कृति ने इसमें लिखा था कि जब हर्शवर्दन South India आया था चलुक्यन वंश के ruler पूला के सिंदृत्या ने किसको हरा दिया था हर्शवर्दन को हरा दिया था इसका वर्णा रवी कृति ने Aeol inscription में किया है और एक करनाटक के अंदर देखने को आपको मिलती है हरिसेन की inscription है प्रयाग प्रशस्ती जिसके बारे में अभी हमने बात करी थी और answer इसमें क्या बनेगा A option रवी कृति इस दा correct answer Compared to 50 years ago पहले जो अजो बनेगा और यहां पे जो है color blindness तो नहीं होती यह जनेटिक रोग है अस्तमा आपकी respiratory disease है तो इसलिए answer क्या बनेगा आपका B option बनेगा cataract आँखों के ओपर रसर पड़ेगा skin cancer हो जाएगा skin के अंदर एक जो है आपका pigment होता है जो आँखों color देता है skin को that is called melanin melanin pigment होता है answer is B option providing urban amenities in rural areas by for elevating poverty is in India is advocated by इसको आप कहते हैं पूरा model पूरा model providing urban amenities in rural area 2010 में concept आया था APG अब्दुलकलाम मिजानी man of India ने दिया था क्या दिया था उन्होंने idea कि जो urban areas में जो चीज़े हैं वो rural areas में पहुंचा दो तो इससे क्या होगा कि जो rural area वाला बंदा होगा वो शेहर में आएगा ही ने जिससे क्या होगा urbanization की problem कम हो जाएगी crime कम हो जाएगा density कम हो जाएगी और लोग अपने घरों में बैठे रहेंगे rural areas वाले और अपने घर में बैठके ही अपना काम कर पाएंगे और development हो जाएगी तो इसका जो concept दिया था वो APG अब्दुलकलाम ने दिया था उनकी vision 2020 a vision of new millennium के अंदर answer इसमें D option बनेगा लेकिन concept जो है 2010 में आ गया था answer is D option but is what is BOD मैंने अभी आपको बताया था कि पानी के अंदर जो है biochemical oxygen demand का मतलब पानी के अंदर oxygen कितनी गुली हुई है और वो कितरा utilize कर रहे हैं और जो organism है वो आगे use करेंगे अपने जिंदा रहने के लिए तो उसको आप क्या कहते हो BOD कहते हो तो BOD क्या होता है the amount of oxygen utilized by organism in water answer इसमें क्या बनेगा A option बनेगा option is A is the right answer किशनगाड स्कूल is famous for किशनगाड स्कूल जो है ये painting के साथ समंदित है और ये एक राजस्थानी style of painting है राजस्थानी style of painting इसमें क्या होता है कि जैसे ये religious sentiments देता है और इनके जो खासकर features होते हैं जो चिन होते हैं ना चिन ठोड़ी जिसे आप कहते हैं वो बड़ी तीखी होते हैं नाक बड़ा तीखा होता है नाक नोज और चिन बड़े शार्प होते हैं features clear आखे जो होते हैं वो deep grooves होते हैं उनके तो ये painting राजस्थानी style of painting है चित्रकला का स्कूल है किशनगाड स्कूल answer is B option is the right answer which dam is not for irrigation इन में से सिचाई के लिए कौन सा डैम नहीं है तो पहले तो नाम सी पता लग रहा होगा आपको कौन शिवा समुंद्रम शिवा समुंद्रम फॉल है करनाटक में और यह जो है यह hydro power project है यह दियां रखना और बाखना नंगल डैम है यह concrete डैम है gravity डैम है और यह river सतलज के उपर है गोबिन सागर नाम की जील भी बनाई हुई है Krishna Sagar जो है आपका Krishna Sagar भी बिल्कुल जो है आपका daddy is on the kaveri river ठीक है kaveri river जो है आपकी perennial river है perennial जो सारा साल बहती है ठीक है और इस भवानी सागर और जो आपका तमीलाडू के अंदर देखने को आपको मिलता है और यह जो है South Asia का largest earthen dam है अर्थन मतलब मिट्टी के चीजों से बनाए गया है तो अंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका Shiva समुंदरम B option is the correct answer The following program were launched by the nationalists against the partition of Bengal जब Bengal का partition हुआ था जाने के Bengal विवाजन हुआ था तो इन में से कौन से program launch के गये थे अगेंस्ट नैशनिस्ट के द्वारा जो है launch किये गए थे तो जब पाटिशनों Bengal हुआ था 16 October 1905 में तब उन्होंने बात क्या करी थी तो बाइकॉट क्या था अंग्रेजों का सवदेशी की बात करी थी national education की तब ही तो आपके जितने भी schools हैं वो खुले थे जो है जैसे जो आपके जो हमारे religion के उपर Muslim universities वगरा सब सब कुछ हुआ तब ही चला था जामिया मिला इसलामिया ठीक है सब जब तब ही खुला था तो यह बाइकॉट सवदेशी और national education की बात करी थी शिक्षा अपने language में दो ठीक है हमारे non cooperation ही किया गया था non cooperation हुआ था 1920 में यह दियां रखना तो यह आपका third नहीं बनेगा one two four बनेगा तो इसलिए answer क्या बनेगा डी option one two four is the correct answer one two four is the right answer according to the earth shastra of kotilya जो earth shastra लिखी थी kotilya ने earth shastra लिखी थी maurya age के अंदर तो उसमें judicial system के बारे में बात किया गया था तो इसमें judicial system जो है वो किसमें दिखने को मिला था तो maurya के अंदर जो है judicial system था जी नयाए वगएर अच्छे से मिलता था तो वो देखने को मिलता था धर्मस्थाई के अंदर और कंतक शोधना के अंदर जो धर्मस्थाई था वो था आपका civil court civil law के लिए था और जो कंतक शोधना था वो criminal law था criminal चीज़ों के लिए तो answer इसमें क्या बनेगा D option बनेगा राजुकास जो होते थे यह जो आपके accountants वगएरा चेक करते थे अकाउंट्स वगएरा और color के तरह काम करते थे दर्मा महा मात्रा यह जो धमा जाने के जो आपके बहुत धर्म का परचार कर रहे थे उचको हम बात करते हैं तो judicial system में सि the option is the correct one part 4 of the Indian constitution does not explicitly expect the state to secure मतलब पूरी तरह से जो है राज्य नहीं बता रखा पूरी खुल के नहीं बता रखा तो इसमें वो कौंसी चीज नहीं बता रखी तो पहला देखे no concentration of the wealth and the means of production जाने के जो आपका धन और उत्पादन के साधनों की कोई सांधरता नहीं है concentration नहीं कर यह बिल्कुल बात कर रखिया जी आप जो है concentration of wealth को prevent करेंगे यह अंडर आर्टिकल 39C के अंदर लिखा गया है 39C के अंदर यह आपका part जो है explicit होता है इसने not पूछा है पहली बात तो part 4 जो है directive principle of state policy के अंदर है welfare state का करने का उदिश्या जिसमें आप जो है 36 लेके 51 नमबर आर्टिकल आते हैं तो 39C जो है पहले का आएगा adequate mean of livelihood यह आपका आता है 39A के अंदर equal pay for equal work के अगर हम बात करते हैं for men and the women 39D के अंदर आता है maternity leave for implied women यह नहीं आता है यह पूरी तरीके से नहीं हमने बता रखा हमने इसमें बता रखा है कि उसको just conditions provide करेंगे under article 42 जैसे उसको वो काम कर सकती होगी उसको हम condition provide कर देंगे और जो है उसके according maternity relief भी मिल जाएगा but ऐसा नहीं कि उसको leave दे दी है अंसर इसमें क्या बनेगा D option बनेगा यह explicitly जो है पूरी तरह से जो है मतलब दर्शाया नहीं गया उसके अंदर D option is the right answer next question which of the following statement is not correct about the constitution amendment 86th amendment act 2002 और देखे 2002 के according article 21a एड किया था जिसमें 6-14 साल के पढ़ना उसकी fundamental right है article 45 एड किया गया था जिसमें 0-6 years के बच्चों को पढ़ाना parents states की duty है 11th fundamental duty एड करी गई थी जिसमें आपके 6-14 year के बच्चों को पढ़ाना parents की duty है यह आपके 3 चीज़े करी गई थी 86th amendment के द्वारा it made the provision for early childhood care and education below the age of 6 year under article 45 यह लिखा गया है providing opportunities for education in the 6-14 year age from a parent as a fundamental duty under article 51a यह लिखा गया है it made it binding for the government of India to set up a nodal industry to ensure effective implementation of provision under 75 यह कुछ भी निया है free and compulsory education 6-2 years 21a यह बिल्कुल लिखा गया है तो कौनसी चीज़ नहीं लिखे गी नहीं पूछा था तो answer इसमें क्या बनेगा जी आपका C option बनेगा C option जो है वो नहीं लिखा गया तीनों education का concept लिखा गया है यह आद आपको याद रखना है पुरुशुक्ता मंडल जो है ये कौन से वर्ना से लिया गया है पुरुशुक्ता मंडल जो है जिसमें आप कास सिस्टम की बात करते है और पुरुशुक्ता मंडल जो है आपका 10th मंडल के अंदर लिखा गया है 10th मंडल clear और ये कहां पर है रिगवेद के अंदर रिगवेद के अंदर clear answer इसमें क्या बनेगा C और रिगवेद को पढ़ने वाले पंडित का जो नाम हो है वो है होत्री यह आपको ध्यान रखना है और अथर्व वेद जो है जिसमें Black Magist की बात करीगी है साम वेद वो है जिसमें Music के बारे में बात करीगी है तमील भाशा की Grammarian है और इन्होंने बुक लिखी थी तमील लिटरेचर लिखा था पहली तमील लिटरेचर के अंदर जो बुक लिखी थी डैडीस तोल का पियार तोल का पियार पुस्तक लिखी गई थी और जो यह सम्बंधित है ना वो संबंदी थे संगम एज के साथ, संगम एज क्या है, जो कवियों की जो संगम होता था, पोईट्स का मिलन, वो होता था संगम, और इंशिन इंडिया में तीन संगम हुए हूए हैं, पहला संगम हुआ था मदुरई के अंदर, जिसमें सारे gods बगवानों ने हिस्सा लिया था second संगम में कपाठपूरम जो आपका तोलका PM जो 4% थे जिनोंने तोलका PR लिखी थी और third संगम हुआ था मदुरई के अंदर ठीक है ये आपको ध्यान रखना है तो answer इसमें क्या बनेगा जी आपका जो इसमें answer क्या बनेगा जी आपका Tamil is the correct one Supreme Code of Kolkata Supreme Code of Kolkata started in India in which act introduced in India Kolkata जो Supreme Code बनाई गए थी वो Regulating Act 7073 में बनाई गए थी और established करी गए थी 7074 में Act था Regulating Act के according तो इसमें answer क्या बनेगा जी आपका None of these is the right answer लेकिन हम याद करेंगे कि Supreme Code जो है अभी New Delhi के अंदर है और New Delhi की जो Government of India Act 1935 के according बनी हुई है और established कब करी गए थी 28 जनवरी 1950 को established करी गए थी और प्लस यहाँ पे Act है जैसे Pits India Act है यह 7084 का Act है जिसमें Board of Director और Board of Governor को अलग-लग जो है रूल दे दिये गए थे 1909 का Act जो था सेपरेट जो है सेपरेट इलेक्टोरेट के लिए था मौरले मिन्टो रिफॉर्म था 1858 के Act को सुशासन का नियम Good Governance Act भी आप कहते हैं 1919 का जो Act था जिसमें आप Provincial डियार्की की बात करते हैं Provincial डियार्की दोए शासन की बात करते हैं प्रांतों में यह दियार रखना Montesco चैंपसर रिफॉर्म भी इसको कहते हैं अंसर इसमें क्या बनेगा None of these इनमें से कोई भी इसमें नहीं आता तो यह थे आज की लेक्चर के अंदर कोशन इस लेक्चर की PDF आपको लेकिन थोड़ा से दूर करेंगे आपको 10,000 MC को इसका कोर्स भी नज़र आजाएगा और जलना उपर भी आपको नज़र आजाएगा थोड़ा सा स्कॉल करना पड़ेगा आपको दोनों आप चैप्टर वाइस डिस्स किये गए हैं अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजे अधरवाइस डिस्लाइक कर सकते हैं लेकिन डिस्लाइक का रिजन जरूर बताना की डिस्लाइक क्यों किया आपने और शेर कर सकते हैं आप लेक्चर को अगर मैं भी अच्छा बढ़ाऊंगा obviously बात मुझे भी अच्छा लगेगा कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे देखेंगे इसको और plus again sharing is caring ध्यान रखना और subscribe कर लिजे और मेरे lectures की notification मिलती जाएगी ऐसे so thank you so much guys all the very best good luck take care